<clears throat> Good evening friends, welcome to portfolio management topic. तो आज का टॉपिक है portfolio management, बहुत ही इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम पर्पस के लिए, बहुत इम्पोर्टेंट। एक या दो क्वेश्चन आ सकते हैं और उसका वेटेज करीब 10, 12, 15 मार्क्स तक जाएगा। दूसरी बात, काफ़ी सारे फॉर्मूले जो आप इस चैप्टर में सीखेंगे या कॉन्सेप्ट जो इस चैप्टर में सीखेंगे वो आगे के कई सारे चैप्टर में उसका इस्तेमाल होने वाला। फॉर एग्जाम्पल, इसके बाद डेरिवेटिव चैप्टर है, फॉरेन एक्सचेंज है, बिजनेस वैल्यूएशन है, मर्जर्स एंड एक्विजिशन है, and most importantly mutual fund जो चैप्टर है इसके बाद, उसमें इस चैप्टर के कई सारे कॉन्सेप्ट और फॉर्मूले आगे हम यूज़ करने वाले हैं। portfolio management अपने आप में एक बहुत बड़ा और इंटरेस्टिंग टॉपिक है। अगर आप इंटरेस्ट लेके सीखेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। इस चैप्टर में काफ़ी थियरी है, काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं और काफ़ी सारे फॉर्मूलेज भी हैं। ठीक है, तो आपको आज से ही फॉर्मूले की एक बुक बना लेनी है। फॉर्मूले की आज एक बुक बना लेनी है, is it right? और फॉर्मूले की बुक में जब जब कोई नया फॉर्मूला आएगा आप साथ साथ उसमें अपनी नोटबुक में एक फार्मूला लिखते जाना, राइट? मैंने आपको एक फॉर्मूले की बुक दी है, उसमें लगभग मैंने सारा कवर किया है। उसके अलावा भी कभी-कभी क्या होता है, क्लास में कुछ और हम एक्स्ट्रा बता देते हैं, तो वो भी आप उधर लिख के रखना, उधर लिख के रखना, तो आपको एग्ज़ाम के एक दिन पहले रिवाइज़ करने में बहुत ईजी रहेगा। बहुत सारे आपके मित्र बोलेंगे चैप्टर डिफ़िकल्ट है, बहुत फॉर्मूले हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। To make your life easy हमने बहुत वैरायटी ऑफ क्वेश्चन लिए हैं और हर फॉर्मूले को हम कई बार क्लास में सॉल्व करेंगे, रिवाइज करेंगे, तो इससे आपको दिमाग में फॉर्मूला बैठ जाएगा। लेकिन आपको भी घर पे एक बार रिवाइज तो करना ही पड़ेगा। बगैर रिवाइज किए तो आप सोचेंगे सब कुछ दिमाग में फिक्स हो जाए तो वो नहीं होगा। हम यहाँ कोई फेविकॉल लेके तो नहीं बैठे हैं कि आपके दिमाग में उसको पेस्ट कर देंगे। साथ साथ आपको भी मेहनत करनी है। तो let us begin with the introduction of the concept called portfolio. पहला क्वेश्चन मैं आपसे पूछने जा रहा हूँ, what is portfolio? What is portfolio? जो स्टूडेंट्स क्लास में हैं, जो ऑनलाइन हैं, सभी लोग आंसर करेंगे। Portfolio means what in the context of financial management?
Holding
It's a holding of
security
Various types of securities and assets, ऐसा बोल सकते हैं। Holding of various types of securities and assets, mixture of securities and asset held by an investor is called portfolio. यानी इन्वेस्टर के पास बहुत सारे एसेट्स और सिक्योरिटीज होते हैं, इन सबको हमने एक नाम दिया है, that is called portfolio. किसी के पास कम, किसी के पास ज़्यादा। तो पोर्टफोलियो का मीनिंग मैंने आपकी बुक में लिख दिया है सेकेंड नंबर पॉइंट में। Portfolio means total holdings of securities, total holding of securities held by an investor और a person. Okay, total holdings of securities belonging to any person is called portfolio. अब मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूं जो बुक में नहीं है, जानबूझकर बुक में नहीं रखा गया है। कहाँ कहाँ हम इन्वेस्ट कर सकते हैं, where all we can invest. अपनी नोटबुक में जरा रफ में ट्राई करना, पंद्रह या दस, दस जगह लिखो जहां आप इन्वेस्ट कर सकते हो। As a student of finance ये क्वेश्चन का जवाब आपको आना ही चाहिए, कहाँ कहाँ हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब ये मत लिखना equity share of Reliance, equity shares of TISCO, equity share of Tata Motors. Equity share is one answer, ठीक है, equity share is one answer जहां पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। दूसरा, प्रेफरेंस शेयर में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। लिख लिया, दस आइटम कम से कम लिखना है, ज़्यादा लिख सके तो अच्छा होगा। पता होना चाहिए ना कि मार्केट में क्या-क्या ऑप्शन है मेरे पास जहां हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। अलग-अलग क्लास ऑफ एसेट लिखना है आपको। दो एग्जाम्पल मैंने दिए हैं आपको हेल्प करने के लिए। सीए बनने के बाद ना एक बड़ी समस्या है लाइफ में, लोग पूछते हैं बताओ ना कहाँ इन्वेस्ट करें, पूछते होंगे, अभी भी पूछते होंगे शायद। जो पता चलता है सीए कर रहा है या सीए बन चुका है तो अड़ोस पड़ोस के लोग आके इन्वेस्टमेंट की एडवाइस मांगने लग जाते हैं। तीसरा है बॉन्ड्स, जो मैंने लिखा है, कॉपी नहीं करना, अपने से ट्राई करना है। बॉन्ड्स एंड डिबेंचर को आप एक ट्रीट कर सकते हैं। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को बॉन्ड कहेंगे, प्राइवेट कंपनीज के शेयर्स को debenture. Then we have mutual funds. अब म्यूचुअल फंड में बहुत सारी स्कीम्स होती हैं, मैं सबको नहीं लिख रहा हूँ, बहुत सारी, करीब दो हज़ार अलग-अलग स्कीम्स हैं।
उसी तरह पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट लिख रहा हूँ जिसके अंदर बहुत सारी स्कीम आती है, ठीक है। जैसे पोस्ट ऑफिस में आप टर्म डिपॉजिट कर सकते हैं, पीएफ कर सकते हैं, किसान विकास पत्र है, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट है, सुकन्या समृद्धि योजना है, ठीक है, जहाँ पर आप अपने लड़कियों के लिए आप डिपॉजिट कर सकते हैं। तो वो बहुत सारी डिपॉजिट स्कीम होती है पोस्ट ऑफिस की, जहाँ पर छोटे छोटे अमाउंट भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। और एक बहुत पॉपुलर है इंडिया में लैंड एंड रियल एस्टेट, ठीक है। सारा ब्लैक मनी यहाँ पे खप जाता है, वाइट मनी भी लगता है, लेकिन काफ़ी सारा ब्लैक मनी अगर खपाना है तो दो जगह इंडिया में बहुत पॉपुलर है, लैंड एंड गोल्ड। जितना वाइट का पैसा आता है वो इक्विटी शेयर मार्केट में जाता है, जितना ब्लैक का पैसा आता है वो लैंड और गोल्ड में जाता है। PPF, provident fund, bank FD, उसके बाद शॉर्ट टर्म के लिए डेरिवेटिव लाइक फ्यूचर ऑप्शंस, जो कि हमारा एक टॉपिक भी है। देन कुछ लोग वैल्यूएबल पेंटिंग्स में इन्वेस्ट करते हैं, क्रिप्टो करेंसी में भी इन्वेस्ट करते हैं लोग आजकल। ये भी बहुत रिस्की एसेट है। हर एक एसेट का अपना अपना फीचर है, कहीं में रिस्क ज़्यादा है तो रिटर्न भी ज़्यादा है, कहीं पे रिस्क कम है तो रिटर्न भी कम है। तो ये मैंने लिखा है, आपके हिसाब से आपने और क्या लिखा है जो यहाँ नहीं है?
सेम
सेविंग्स सेम ही है, कुछ ऐसा एक्स्ट्रा जो यहाँ नहीं है, मतलब मैंने जनरलाइज किया है।
नहीं सेम ही
अब आप बोलेंगे म्यूचुअल फंड में फिर इक्विटी फंड्स हैं, डेट फंड है, ऐसे तो बहुत हैं। फिर पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट में कई सारे हैं होते हैं, ठीक है। तो एक मोर और लेस एक इंडिया में ये सारे एसेट क्लासेस हैं जहाँ पर आप इन्वेस्ट कर सकते हो। नेक्स्ट पैराग्राफ है portfolio management. What is portfolio management? सबसे बड़ा चैलेंज इन्वेस्टर के पास क्या है? पैसे तो हैं, कहाँ इन्वेस्ट करना है, उसके बाद कितना इन्वेस्ट करना है, कब इन्वेस्ट करना है, कब खरीदना है और कब बेचना है। ये कहें ये बहुत डिफिकल्ट है। आपने बोला इक्विटी शेयर में इन्वेस्ट करना है, इक्विटी शेयर में इन्वेस्ट करना बोलना बहुत आसान है, लेकिन आप इंडिया में चार से पाँच हज़ार शेयर ट्रेडिंग करते हैं रोज। उसमें भी अगर आपने सपोज सपोज आपने कहा कि छोटे छोटे शेयर में इन्वेस्ट नहीं करना है, तो फिर भी टॉप हंड्रेड शेयर तो हैं जिसको हम लोग लार्ज कैप कहते हैं, लार्ज कैप कंपनी, जो पहले सौ हंड्रेड कंपनीज हैं उसको हम बोलेंगे लार्ज कैप। एक सौ एक से लेकर दो सौ पचास जो हैं उसको हम बोलेंगे मिड कैप, और फिर टू हंड्रेड फिफ्टी वन से लेकर जो बाकी है बैलेंस उसको हम बोलेंगे स्मॉल कैप शेयर्स। तो ये फ़िलहाल इंडिया में ये तीन टाइप के शेयर्स को तीन कैटेगरी में बांट दिया गया है। अब लार्ज कैप में भी आपके पास सौ ऑप्शन है, हंड्रेड, यानी बड़ी बड़ी कंपनी, जैसे एग्जांपल के लिए रिलायंस, एच डी एफ सी हो गया, T C S, Infosys, Tata Motors, okay, Adani group के कुछ कंपनीज, ओके, तो ये हो गया। सौ है, सौ में फिर किसको लेना है, वो भी एक आपके पास क्वेश्चन आएगा। उसमें मान लो आपने दस आइडेंटिफाई कर भी लिए हैं, अगला क्वेश्चन आएगा कि कितना परसेंटेज किस में डालना है। आपने डिसाइड किया कि बीस लाख रुपए हम शेयर मार्केट में डालेंगे, बीस में कौन सा किधर जाएगा ये भी एक क्वेश्चन है, कब बाय करना कब सेल करना। तो अपने आप में ये एक portfolio management अपने आप में एक something which you need to learn, it's an art, it's a science, okay. और अगर आप उसको अच्छे से इन्वेस्ट करेंगे, मतलब अच्छे से आप पोर्टफोलियो मैनेज करेंगे, then only you can achieve your objective. Different people will have different objective, याद रखना। Portfolio management में आपको देखना है जो इन्वेस्टर है उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, उसके हिसाब से उसके लिए portfolio management करना है, राइट। एक 25 ईयर ओल्ड पर्सन है और एक 65 ईयर रिटायर्ड पर्सन है, एक बीच में 45 ईयर पर्सन है, जिम्मेदारी के बोझ से मारा हुआ इंसान, ठीक है। तो क्या सबके लिए हमारी स्ट्रेटजी सेम होगी? नहीं। ये जो है ये रिस्क टेकर है, ऑलरेडी इसकी इनकम है, सेविंग, इसको इसको रिस्क लेने की कैपेसिटी है, कुछ नुकसान भी हो गया तो एब्जॉर्ब कर सकता है, वेट कर सकता है पाँच दस साल पंद्रह साल, अपने इन्वेस्टमेंट को लॉन्ग टर्म के लिए रख सकता है। लेकिन जब आप रिटायर हो जाएंगे तो आपको लगेगा कि नहीं, मैं अपने प्रिंसिपल के साथ रिस्क नहीं ले सकता, is it right? मुझे रेगुलर इनकम चाहिए, क्योंकि उसका जो सैलरी है या बिजनेस इनकम वो बंद हो गया है, तो अब उसको इन्वेस्टमेंट पे डिपेंड करना पड़ेगा। तो ऐसे इन्वेस्टमेंट में डालना जहाँ पर उसको रेगुलर इनकम मिले। So first point is portfolio management means efficient management of investment to optimize return to suit the objective of an investor. आजकल एक बहुत सारे सीए एक सर्विस प्रोवाइड करते हैं जिसको हम बोलते हैं पीएमएस, portfolio management सर्विस। मतलब वो स्पेशलाइजेशन उसमें कर रहा है वो।
हमारे कुछ फ्रेंड्स हैं, कुछ स्टूडेंट हैं जो ये सब काम में लग गए हैं अभी पूरी तरह से, मतलब वो day to day auditing, accounting, tax, GST ये सब नहीं करता है, वो सिर्फ क्या कर रहा है, PMS, portfolio management service. Okay, और उनका काम क्या है, अपने इन्वेस्टर को मिलना और उनको एडवाइस देना। लेकिन वो क्या करते हैं, पहले एक डेढ़ घंटा दो घंटा उनसे समझते हैं ऑब्जेक्टिव क्या है, अकॉर्डिंगली वो उसके हिसाब से पोर्टफोलियो डिज़ाइन करेंगे। ओके, इन्वेस्टमेंट ऑफ फंड्स, तो क्लाइंट ने आपके ऊपर छोड़ दिया, और बहुत इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि ये जो पीएमएस सर्विस प्रोवाइडर ये एक्सपर्ट्स होते हैं। ओके, तो और बहुत सारे क्लाइंट जो होते हैं उनको इन्वेस्टमेंट के बारे में कुछ नहीं पता होता है या बहुत कम पता होता है, आधा अधूरा पता होता है, यूट्यूब वाला ज्ञान रहता है उनके अंदर, ठीक है। तो जो यूट्यूब वाले ज्ञान है वो और कंफ्यूज हो जाते हैं, तो उनको इनके पास जाना चाहिए, ये आपसे समझेगा कि आपको क्या रिक्वायरमेंट है और उसके हिसाब से he will design the combination of securities. वो आपको बताते हैं आपको इक्विटी में कितना डालना है, म्यूचुअल फंड में कितना डालना है, बॉन्ड्स, डिबेंचर, एफडी में कितना डालना है, गोल्ड में कितना डालना है, रियल एस्टेट में कितना डालना है, पीएफ में कितना डालना है, इंश्योरेंस कितने का आपने लेना है, कौन सा इंश्योरेंस प्रोडक्ट आपके लिए ठीक रहेगा। Then it will help you to maximize the return and minimize the risk. Main objective portfolio management का है to maximize the return and minimize the risk. यानी जो आप जितना रिस्क आप लेना चाहते हैं उस रिस्क के बदले में आपको मैक्सिमम रिटर्न मिलना चाहिए, राइट। आप भी ये काम कर सकते हैं, अगर आपको चैप्टर अच्छा लगे तो आप भी ये portfolio management सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, उसमें हंसने वाली कोई बात नहीं है। और अगर आप अच्छी सर्विस प्रोवाइड करेंगे तो क्लाइंट आपको फीस भी देंगे। ओके, और बहुत सारे लोग इस सर्विस प्रोवाइड करते हैं। Portfolio management means choosing the one best portfolio to suit the risk and return preference of the investor. तो आपको तो एक portfolio management में क्या करना है, हर एक क्लाइंट को पर्सनलाइज सर्विस देनी है। Portfolio management is not mutual fund, यहाँ पर आप पर्सनलाइज सर्विस देते हैं बिकॉज हर एक इंडिविजुअल का बैकग्राउंड अलग है, ठीक है। उसकी सैलरी या इनकम अलग होगी, उसकी फैमिली में मेंबर्स की संख्या कम ज़्यादा है, उसकी फैमिली के मेंबर्स के खर्चे कम ज़्यादा होते हैं, प्लस उसकी खुद की रिस्क टेकिंग एबिलिटी डिफरेंट होती है, उसकी एज डिफरेंट होती है, उसके फ्यूचर प्लान्स डिफरेंट होते हैं, राइट। तो उसके हिसाब से आपको उसको सजेशन देना होता है। सिर्फ एक बार पोर्टफोलियो बनाने से कुछ नहीं होगा। सपोज एक क्लाइंट आया 25 साल की उम्र में, आपने उसके लिए एक पोर्टफोलियो तैयार किया, अब उसकी एज हो गई है 30, तो क्या आप वही पोर्टफोलियो उसी प्रपोर्शन में रखेंगे या उसमें कुछ चेंज लाएंगे? फिर उसकी एज हो गई 45, तो क्या वही पोर्टफोलियो चलता रहेगा? नहीं। तो portfolio management में आपको कंटिन्यूसली रिवीजन करते रहना है। रिवीजन यानी चेंज, पोर्टफोलियो को रिवाइज करना है। जैसे जैसे इन्वेस्टर का रिस्क टेकिंग एबिलिटी बदलेगा वैसे वैसे उसका पोर्टफोलियो भी रिवाइज होता जाएगा। Is it right? एक मैंने यूट्यूब पे वीडियो बना के डाला था कि पोर्टफोलियो में डेट और इक्विटी कितना होना चाहिए। आपको कभी टाइम मिले तो मेरे यूट्यूब चैनल पे देख लेना। जस्ट एक general, 100 minus your age is the amount to be invested in equity. मतलब अगर आपकी उम्र सपोज अभी 30 साल है तो 100 माइनस 30, 70% आपका पोर्टफोलियो इक्विटी में होना चाहिए। लेकिन अगर आपकी उम्र 60 साल हो गई तो आपका proportion on equity should go down to 40%। Okay, इसको एक जनरल आइडिया कि इक्विटी में कितना होना चाहिए, general idea, case to case of course depend करता है। वॉरेन बफे की उम्र 80 कितनी है अभी, 90। वॉरेन बफे इंडिया वर्ल्ड के सबसे पॉपुलर इन्वेस्टर हैं, उनकी एज करीब 90-95 के आसपास है, लेकिन उनका अभी भी 90% पोर्टफोलियो इक्विटी में ही है। उन्होंने बोला मेरे लिए फॉर्मूला नहीं है। Is it right? उनको इक्विटी मार्केट समझ में आता है, इक्विटी में इन्वेस्ट करने में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उनको समझना चाहिए कि इक्विटी मार्केट कैसे काम करता है। अब आप डायरेक्टली पैराग्राफ 5 पे आओ, need and role of portfolio manager. आजकल लोगों के पास इनकम बहुत है, जैसे आप देखेंगे डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, फिल्म आर्टिस्ट हैं, प्लेयर्स हैं, सारे प्लेयर्स, क्रिकेटर हो, वो भाला फेंकने वाला हो, ठीक है, बैडमिंटन हो, टेनिस हो, कितना पैसा है, फुटबॉलर, पैसा तो कमा लिया। अब अगला क्वेश्चन आता है where to invest, is it right? क्या इनको पता है किधर इन्वेस्ट करना है? कुछ आइडिया नहीं है। रोहित शर्मा को कुछ पता नहीं है कि कहाँ इन्वेस्ट करना है, जहाँ आप उसको बोलेंगे कर देगा। दिन भर खेलने में व्यस्त रहते हैं, उनके पास ना तो टाइम है ना कोई मोटिवेशन है कि आप शेयर के बारे में पढ़ो, एनुअल रिपोर्ट पढ़ो, ठीक है, मनी कंट्रोल में जाकर उसके सारे फाइनेंशियल पैरामीटर्स चेक करो।
करते हैं, स्वॉट एनालिसिस करो। और आजकल और भी कुछ अच्छी वेबसाइट्स आ गई हैं जहाँ पर आपको काफ़ी इन डेप्थ रिसर्च मिलता है, जहाँ पर आप देख सकते हैं। लेकिन उनके पास टाइम नहीं है। उसके बाद कुछ कॉम्प्लेक्सिटीज़ होती है इन्वेस्टमेंट करने में, जैसे फॉर एग्जांपल डीमैट अकाउंट खोलना है तो उसके लिए फॉर्म लगेगा, केवाईसी के डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, एक दो बार वो एफर्ट लेना पड़ता है, राइट। ये बोलते भैया मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं, तुम सब करके दो। तो इन्होंने बहुत बड़े बड़े portfolio management service company hire करके रखी है। एक एक जो लोग होते हैं इनका एक एक एडवाइज़र होता है और वो उनके बिहाफ में सारे काम करता है, सिर्फ उसको साइन करके आपको देना है चेक, ठीक है, बाकी सारा काम करेंगे। तो पोर्टफोलियो मैनेजर की रिक्वायरमेंट धीरे धीरे आने वाले ईयर्स में बढ़ती जाएगी, क्योंकि investor lack awareness, investors lack awareness and do not have time to research on his own. एक कंपनी को रिसर्च करने में आपको हफ्तों लग जाएंगे, ठीक है। एक कंपनी को अच्छे से रिसर्च करने में एक हफ्ता मिनिमम मुझे लग जाता है। उसमें इन्वेस्ट करने के पहले मैं उसको एक हफ्ता पहले स्टडी करता हूँ, जितना भी उसके बारे में पब्लिकली अवेलेबल इंफॉर्मेशन है सब मैं पहले एक जगह पे लेकर आता हूँ। गूगल पे हो, मनी कंट्रोल पे हो, इकोनॉमिक्स टाइम्स पे हो, स्क्रीनर पे हो, वैल्यू पिकर पे हो, ऐसे बहुत सारी साइट्स हैं जहाँ पर आपको जाके उसके बारे में कितने अच्छे बुरे सब चीज़ आपको मिलेगा। उसके बाद आपको उसका पूरा रेशियो एनालिसिस करना है, उसके मैनेजमेंट का अगले साल का व्यू देखना है, तब आपको समझ में आएगा कि इन्वेस्ट करने लायक है या नहीं। और नॉर्मल इंसान के लिए तो पॉसिबल ही नहीं है, नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड वाले के लिए तो और दिक्कत हो जाती है। फिर वो यूट्यूब पे जाते हैं, वहाँ पर वो यूट्यूबर जो हैं व्यूज़ बढ़ाने के लिए अपना कुछ भी काम करेंगे। कई बार वो पेड भी रहते हैं, कंपनीज उनको पैसे भी देती हैं कि आप हमारा प्रमोट करो, राइट। इसलिए आपको portfolio management कंपनीज हायर करनी है, बिकॉज उनके पास एक्सपर्टाइज है, वो रिसर्च करते हैं, उनकी एक रिसर्च टीम होती है। दूसरा reason why we need portfolio manager, technicalities are involve. मतलब छोटे मोटे आजकल तो काफ़ी इजी हो गया है कंपेयर टू अर्लियर टाइम्स, आप ऑनलाइन सब कुछ कर सकते हैं। लेकिन मैं बहुत सारे लोगों को जब बोलता हूँ कि आप शेयर मार्केट में क्यों इन्वेस्ट नहीं करते, तो उनका कहना है कि हमें नहीं पता कैसे करना है, हमें नहीं पता डीमैट अकाउंट कैसे ओपन करना है। फिर मैं उनको बोलता हूँ आप म्यूचुअल फंड में क्यों इन्वेस्ट नहीं करते? बोलते हैं हमें पता ही नहीं म्यूचुअल फंड होता क्या और उसमें इन्वेस्ट कैसे करते हैं, how do I start. तो स्टार्टिंग में टेक्निकलिटीज़ होती हैं, क्योंकि ये प्रोसेस करना भी टेक्नोलॉजी वाला काम हो गया आजकल। डीमैट अकाउंट खोलने के लिए आपको बोलेगा केवाईसी के डॉक्यूमेंट अपलोड करो, उसके बाद आपका चेहरे का स्कैन करते हैं, आजकल ये सब कांड करने लग गए हैं ना, तो उसके लिए थोड़ा तो आपको एफर्ट लगेगा। इसलिए आपको पोर्टफोलियो मैनेजर की हेल्प चाहिए। वो आएगा, आपके साथ खड़ा रहेगा, आपको सारा प्रोसेस करके देगा। और एक दिक्कत है, large variety of instrument available. दिख रहा है क्या आपको? लिखा हुआ है क्या आपकी बुक में?
नहीं।
नहीं है? अरे क्यों नहीं लिखा हुआ है? बाद में लिख लेना, फोटो खींच लेना, ठीक है। वहाँ पे है ना पैराग्राफ नंबर फाइव,
अलग।
उसमें नोट अलग है, नॉलेज एक्सपर्टाइज, ठीक है, बाद में पढ़ लेंगे। Large variety of instruments are available, इतने सारे मार्केट में ऑप्शन आ गए ना, यही अपने आप में एक बड़ा दिक्कत वाली बात है। कहाँ इन्वेस्ट करना है, ठीक है, कहाँ पे इन्वेस्ट करना है। आपको मैं बोलूँ ये लो पाँच लाख रुपए, जाओ शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करो, तुम भी कंफ्यूज जाओगे कहाँ इन्वेस्ट करूँ। इसलिए आपको पोर्टफोलियो मैनेजर की ज़रूरत है। पैराग्राफ फाइव को मैंने थोड़ा सा सिंप्लीफाई किया था स्क्रीन पे। Help the investor to make an informed choice between alternative investment opportunities, ठीक है। तो ये पोर्टफोलियो मैनेजर का काम है, वो उसको जितने ऑप्शन से बताएगा, उसमें क्या बेनिफिट है क्या ड्रॉबैक्स है वो बताएगा, आपको एक्सप्लेन करेगा, and then you can take a more informed decision. Next point जो है volatile nature of the market, लिखा हुआ भी आपकी बुक में, volatility in the security market, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। सिक्योरिटी मार्केट जो है बहुत वोलाटाइल है, खासकर इक्विटी मार्केट। शेयर का भाव या सेंसेक्स जो है ऐसे ऊपर नीचे होता रहता है। अगर आप इंडिविजुअल इन्वेस्टर है और आपको मार्केट का पता नहीं, आप डर जाते हैं। जब ये शेयर प्राइस घटता है ना, यहाँ पे जब आपकी वैल्यू घटती है, वेल्थ घटता है, तो एक बहुत ही दर्द होता है। लेकिन पोर्टफोलियो मैनेजर क्या बोलेगा, चिंता मत करो, ये मार्केट का ये एक तरह का बिहेवियर ही है, is it right? ये मार्केट का बिहेवियर ही है, वो आगे पीछे होता रहेगा। लेकिन लॉन्ग रन में अगर आप होल्ड करोगे तो आप देखोगे over three year, over five year काफ़ी आपका रिटर्न पॉजिटिव आ जाता है। And with his expertise and knowledge, he meets the investors by rendering service in helping them to invest their funds profitably.
तो ये उसका काम है। ये वाला पॉइंट लिखा हुआ भी आपकी बुक में। तो पोर्टफोलियो मैनेजर क्या करता है, जो अच्छे पोर्टफोलियो मैनेजर होते हैं वो जनरली क्लाइंट के हित में काम करते हैं and they will help them to take important decision, decisions which will help them to earn more profit, higher return. अब आप चाहें तो इसकी एक फ़ोटो खींच लीजिए, सेम वर्डिंग्स नहीं है लेकिन आपकी बुक में वही चीज़ लिखी हुई है। आप भी इसके ऊपर सोच सकते हैं as an area of expertise, आप भी इसके ऊपर सोच सकते हैं, ठीक है। मेरा भी ये बहुत ही पसंदीदा एरिया है, लेकिन मैं लोगों को फ्री में एडवाइस देता हूँ। मुझे लगता है मेरे नॉलेज का बेनिफिट अगर किसी को मिल जाए तो अच्छी बात है। इसका मतलब ये नहीं कि सारे लोग मेरे ऑफिस में आ जाए और एडवाइस मांगने लग जाए। नेक्स्ट पैराग्राफ आना, फंक्शन ऑफ पोर्टफोलियो मैनेजर। जैसा कि मैंने कहा it is an area of expertise. ऐसे नहीं कि कोई भी उठा और पोर्टफोलियो मैनेजर बन गया। इवन आप सीए बनने के बाद आप ऐसा नहीं कि आप पोर्टफोलियो मैनेजर बन गए, बहुत स्टडी लगता है। Is it right? बहुत यानी बहुत। आपको एक तो क्या है, इकोनॉमिक इन्वायरमेंट कंटिन्यूसली स्टडी करना है। इकोनॉमिक इन्वायरमेंट का मतलब है कि मार्केट में डिमांड क्या है, सप्लाई क्या है, किसी भी कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो काफ़ी हद तक उसके प्रोडक्ट की डिमांड सप्लाई पे डिपेंड करता है। उसके बाद मार्केट में इंटरेस्ट रेट क्या चल रहा है, इन्फ्लेशन क्या है, टैक्स क्या है, इंपोर्ट इंपोर्ट क्या है, बिकॉज इन सबसे प्राइस अफेक्ट होता है। मैंने बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी क्या क्या लिखूँ। उसके बाद ग्लोबल सिनारियो देखना आपको। आजकल अगर यूएस में बॉन्ड का रेट बढ़ा दिया या घटा दिया तो इंडिया में स्टॉक मार्केट बढ़ जाता है, घट जाता है। यूरोप में अगर यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया, इंडिया का मार्केट हिल जाता है, ठीक है। तो ये जो चीज़ें आपको स्टडी करनी है, रोज़ डेली बेसिस पे आपको देखना है कि जो भी ग्लोबल या लोकल इकोनॉमिक इन्वायरमेंट में जो चेंजेस हो रहे हैं, अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा देखना है, ठीक है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन का डेटा देखना है, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का डेटा देखना है, ऑयल एंड मेटल्स की प्राइसेस देखनी है। तो इससे आपका पोर्टफोलियो की वैल्यू कैसे अफेक्ट हो सकती है। मैंने सिर्फ कुछ पॉइंट लिखे हैं जो मैं रोज़ स्टडी करता हूँ सिक्योरिटी मार्केट को समझने के लिए, ठीक है। उसके बाद आपको सिक्योरिटी मार्केट इन जनरल समझना है कि मार्केट कैसा बिहेव कर रहा है। Bombay stock exchange, national stock exchange, US में डाउ, क्या डाउ एक्सचेंज है ना, डाउ जोन्स, नैस्डैक, फिर जापान में निक्के, यूके में एफटीएसई, हांगकांग में हैंगसेंग, हाँ Singapore gift Nifty.
Singapore gift
तो ये सब का बिहेवियर देखना आपको किस तरफ मोड़ रहा है, ठीक है। उसके बाद इंडिया में एक बहुत बड़ी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, government policies and RBI policies. ये continuously government policy, RBI policies revise होते रहती है और उसकी वजह से सिक्योरिटी मार्केट पे पॉजिटिव या नेगेटिव इफेक्ट आता है। किसी चीज़ का उसने ड्यूटी रेट बढ़ा दिया गवर्नमेंट ने या घटा दिया, तो जो भी कंपनीज हैं वो इफेक्ट हो जाती है। आरबीआई ने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया, जो जो कंपनी इंटरेस्ट सेंसिटिव है, बैंक है, हाउसिंग है, ऑटोमोबाइल है, उनके शेयर की प्राइस घट सकती है। तो ये सब आपको देखना है। तो आरबीआई टाइम टू टाइम बहुत सारे पॉलिसीज़ लाती हैं। उन्होंने कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो बढ़ा दिया बैंकों के लिए, तो बैंक का प्राइस घट जाता है, फिर सडनली हिट हो जाता है, ठीक है। उन्होंने वो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो बीच में चेंज किया था, तो कई सारे बैंक के प्राइसेस हिट गए। एनबीएफसी का उन्होंने कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो बहुत ज़्यादा चेंज कर दिया, धड़ाम शेयर की प्राइस गिर जाएगी। तो इंडिया में रेगुलेशन बहुत है और रेगुलेटरी चेंजेस की वजह से शेयर प्राइस चेंज होती है। उसके अलावा अलावा आपको इंडस्ट्री स्टडी करना है, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में क्या प्रॉब्लम है, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में क्या प्रॉब्लम है, टेक्नो इंडस्ट्री में क्या है और उससे शेयर मार्केट कैसे अफेक्ट होगा, ये आपको देखना है। आजकल इंडिया के मार्केट को दो लोग ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं, एक है एफआईआई, एक है DFI. What is FII?
foreign
Foreign institutional investor, जो फॉरेन के बड़े इन्वेस्टर हैं, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, जिनको सेबी ने परमिशन दी है कि आप इंडिया में स्टॉक मार्केट में आप इन्वेस्ट करो, वो एक बार में 100-100 करोड़ 500 करोड़ का स्टॉक बाय करते हैं। इतनी बड़ी क्वांटिटी में अगर आप बाय या सेल करोगे तो स्टॉक मार्केट अफेक्ट होगा। तो आपको उनका बिहेवियर देखना है, उनका फ्लो देखना है कि उनका इनफ्लो बढ़ रहा है या आउटफ्लो बढ़ रहा है। फिर इंडिया में आजकल डीएफआई भी बहुत बड़े हो गए, domestic domestic financial institution like mutual funds, okay, क्योंकि इंडिया में म्यूचुअल फंड में हर साल लाखों करोड़ रुपए का फंडिंग इनफ्लो हो रहा है। उनकी मार्केटिंग बहुत होती है, सचिन तेंदुलकर हो, रोहित शर्मा हो, जिसको देखो म्यूचुअल फंड की मार्केटिंग करने में लगा हुआ है, धोनी हो, ओके, श्रेयस अय्यर हो, तो सारे टाइप के लोग उन्होंने हायर करके रखा हुआ है। सुबह शाम दिन भर बम्बार्डिंग करते हैं। इससे क्या हो गया, इंडिया में म्यूचुअल फंड की इंडस्ट्री में पैसा आता है, लाखों करोड़ रुपए आता है, ठीक है। करीब 45 के आसपास म्यूचुअल फंड हाउसेज हैं इंडिया में, एक एक के पास 40-50 अलग अलग स्कीम है, टोटल 2500 ऑप्शन है आपके पास।
एक लाख करोड़ ये जो आएगा म्यूचुअल फंड में वो कहाँ जाएगा? सिक्योरिटी मार्केट में ही जाएगा। तो हमें उनका भी ट्रैक रखना पड़ता है कि कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, कौन से सेक्टर में, कौन सी कंपनीज में, ओके। और जो बड़े प्लेयर्स होते हैं, कुछ कुछ इंडिविजुअल स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टर भी बहुत बड़े हो गए हैं, उनका बिहेवियर से भी मार्केट अफेक्ट होता है, बिकॉज उनका एक टिकट साइज बहुत ज़्यादा है। अगला फंक्शन क्या आपका? इन्वेस्टर को काउंसलिंग करना। कई बार इन्वेस्टर आते हैं, उनको कुछ नहीं पता है, बिल्कुल ही शून्य। आके पूछता है मेरे को, मैं शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करूंगा तो कितना रिटर्न मिलेगा? इस क्वेश्चन का एक्चुअली कोई आंसर नहीं है। दूसरा, म्यूचुअल फंड में कितना मिनिमम रिटर्न मिल ही जाएगा, म्यूचुअल फंड में भी गारंटी नहीं है, राइट। तो उनको वहां से समझाना है कितने साल मेरा पैसा ब्लॉक होगा, क्या इस पे टैक्स लगेगा, ये सब बेसिक क्वेश्चन रहते हैं उनके। उनको लगता है कि एक, एक आदमी मेरे पास है, बोला म्यूचुअल फंड खरीदने पे टैक्स लगता है। अरे मैं बोला खरीदने पे किसी चीज़ पे टैक्स नहीं लगता है, बेचने पे टैक्स लगता है। उस चक्कर में 25 साल तक उसने इन्वेस्ट ही नहीं किया, उसको लगा कि म्यूचुअल फंड खरीदने से कोई टैक्स भरना पड़ता है, राइट। फिर वो क्या करते हैं, वो नज़दीकी पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट में करते हैं, बैंक एफडी में करते हैं, और आजकल एक और बेवकूफ़ बनाने की जगह है इंश्योरेंस। इंश्योरेंस पॉलिसी में इन्वेस्ट करते हैं। इंश्योरेंस पॉलिसी में आप इन्वेस्ट नहीं करते हैं, बेवकूफ़ बनते हैं। इंश्योरेंस का काम प्रोटेक्शन है, इन्वेस्टमेंट नहीं है। प्रोटेक्शन के लिए अलग पॉलिसी लो, इन्वेस्टमेंट के लिए अलग एवेन्यू में इन्वेस्ट करो, उनको मिक्स नहीं करना है, ठीक है। बट ये उनको कौन समझाए? इंश्योरेंस एजेंट्स होते वो तो नहीं समझाते हैं, वो तो उसको बोलेगा इसमें इतना फ़ायदा उतना फ़ायदा, बट वो एक्चुअली वो आपका ओवर 25 ईयर भी अगर आप वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हैं इंश्योरेंस में तो आपको 5% के आसपास आईआरआर मिलता है। Can you believe that? अगर आपने 25 साल किसी लार्ज कैप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दिया तो आपको कम से कम 18 से 20% रिटर्न मिलेगा। और आपने 25 साल अगर किसी स्मॉल कैप फंड में इन्वेस्ट कर दिया तो आपको 30 से 35% एक रिटर्न आ जाता है। आप बोलेंगे 5 और 18 में कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। कंपाउंडिंग का इफेक्ट तेरह साल तेरह परसेंट का कम से कम अगर 1 करोड़ रुपया है तो 10 करोड़ का रुपये का डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है, इतना डिफरेंस आता है। और एक और काम करना है आपको, पोर्टफोलियो मैनेजर बनने के बाद क्लाइंट को कुछ नहीं पता क्या करना है, उसको फॉर्म भरने भी नहीं आता, वो फॉर्म में वो डब्बे डब्बे देख के डर जाता है। Is it right? एक तो इतने छोटे छोटे फॉन्ट रहते हैं, उसमें लिख, उसमें ये टिक करो वो टिक मत करो, समझ में नहीं आएगा। तो ये सारा जो प्रोसीजरल वर्क है वो भी करना पड़ता है आपको। ओके, एंड क्लाइंट को आपको और भी बाकी सर्विसेज देनी, for example tax planning, benefit collection यानी डिविडेंड कलेक्शन वगैरह, सेफ कस्टडी ऑफ सिक्योरिटी। आजकल तो फिजिकल सिक्योरिटी नहीं है, बट कुछ कुछ लोग क्या करते हैं, क्लाइंट का सारा डॉक्यूमेंट भी अपने पास ही संभाल के रखते हैं और जो भी उनका रजिस्ट्रेशन, ट्रांसफ़र, ये सब करना है। तो these are the important functions of portfolio manager. Next हमारा जो अब यहाँ से एक्चुअली चैप्टर चालू होता है, objective of portfolio management. Portfolio management के क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं? पहला है सिक्योरिटी ऑफ प्रिंसिपल, यानी आपका प्रिंसिपल सेफ रहना चाहिए। ऐसी जगह इन्वेस्ट करो कि कम से कम प्रिंसिपल सेफ रहे। लाइक फॉर एग्जांपल आप बॉन्ड में जब इन्वेस्ट करते हो, डिबेंचर में इन्वेस्ट करते हो, प्रोविडेंट फंड में इन्वेस्ट करते हो, एफडी में इन्वेस्ट करते हो, तो प्रिंसिपल सेफ हो जाता है। दूसरा, आपको स्टेबल इनकम मिलना चाहिए। अगेन यहाँ पर आपको क्या क्या इंस्ट्रूमेंट है जहाँ पे स्टेबल इनकम मिलेगा। इंटरेस्ट एक एफडी पे मिलता है, इसलिए एफडी बहुत पॉपुलर है, भले कम मिलता है लेकिन हर साल एक पर्टिकुलर रेट मिलेगा। Bonds and debenture, PF, PPF popular है because stability of income है। कुछ लोग चाहते हैं कि मेरा पोर्टफोलियो में कैपिटल एप्रिसिएशन भी हो, यानी कि इनकम के साथ साथ हमारी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू भी बढ़े, तो उसके लिए कहाँ पे इन्वेस्ट करना है? Equity, mutual fund, gold, real estate, ये इन्वेस्ट कर सकते हो। ठीक है। चौथा आपको देखना है विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और ये कई बार फंड मैनेजर या जो स्पेशली जो एजेंट्स होते हैं वो आपको नहीं बताते हैं, मार्केटेबिलिटी एंड लिक्विडिटी। आपने इन्वेस्ट कर तो दिया, is it possible to sell it, right? ये जो आप इंश्योरेंस वगैरह में इन्वेस्ट करते हो ना, अगर करते हो तो करना नहीं चाहिए, अगर करते हो तो उसको आप किसी को सेल नहीं कर सकते हो, आपको इंश्योरेंस कंपनी में ही जाकर उसको सरेंडर करना पड़ता है। और सरेंडर वैल्यू कितनी मिलती है डिपेंड्स कि आप कितने सालों के बाद सरेंडर करते हो। पहले एक दो साल कुछ नहीं मिलेगा, उसके बाद जो भी अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया उसका पच्चीस, छब्बीस, तीस, चालीस ऐसे, यानी आपने दस लाख जमा किए तो आपको चार लाख, चार लाख देगा पाँच छः साल के बाद कि आप सरेंडर कर रहे हो, आपका नुकसान हो गया। रियल इस्टेट में इन्वेस्ट करोगे उसके भी दिक्कत है, कई बार सेल करना मुश्किल हो जाता है। प्राइवेट कंपनीज के शेयर में इन्वेस्ट करोगे तो उसको भी सेल करना मुश्किल हो जाता है। प्राइवेट कंपनी के शेयर को आप आसानी से सेल नहीं कर सकते हो। तो आपको मार्केटेबिलिटी भी देखनी है कि कल को अगर मुझे सेल करना पड़े, क्या मैं ईजिली उसको सेल कर सकता हूँ। And the same thing here, liquidity, that is can it be easily converted into cash, आसानी से हम उसको कैश में कन्वर्ट कर सकेंगे या नहीं। ठीक है, बहुत सारे गवर्नमेंट बॉन्ड में इनकम टैक्स बचाने के लिए आप इन्वेस्ट कर देते हैं, लेकिन फिर उसमें पाँच साल या छः साल आपका फंड्स ब्लॉक हो जाता है। इसलिए मैं बहुत लोगों को बोलता हूँ कि आप टैक्स पे कर दो, लेकिन लिक्विडिटी अपने हाथ में रखो, क्योंकि I think वो कैपिटल गेन टैक्स में एक है ना सेक्शन 54 ई सी या कुछ तो है, उसमें 50 लाख रुपए तक आप इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड खरीद सकते हो, उसके बाद वो पैसा ब्लॉक हो जाता है, पाँच साल तक आप उसको नहीं हिला सकते, चाहे कुछ भी हो जाए, कितना भी सर पटक लो, पैसा देंगे नहीं वो लोग। इससे अच्छा टैक्स भरो, इन्वेस्ट कर दो म्यूचुअल फंड में। पाँच साल अगर आप कोई भी म्यूचुअल फंड इक्विटी स्कीम में इन्वेस्ट करोगे तो दस, बारह, तेरह, पंद्रह परसेंट मिलना ही है। मैंने पूरे चालीस साल का मैंने रिकॉर्ड देख लिया, कोई भी आप पाँच साल का ब्लॉक उठाओ, पाँच साल का ब्लॉक कोई भी, फॉर एग्जांपल 2018 से 2013 का एक पीरियड लो, और कोई भी इक्विटी फंड लो, कोई भी बारह, तेरह, पंद्रह परसेंट रिटर्न है ही। ठीक है, 2017 से 2022 का ब्लॉक लेके देखो, कोई भी इक्विटी फंड, कोई भी म्यूचुअल फंड हाउस ले लो, कोई भी, गारंटी मेरी, ठीक है, आपको बारह, पंद्रह, अठारह परसेंट रिटर्न है ही। Is it right? तो क्यों यहाँ पे आपको, और ये इससे ईसी बॉन्ड पे आपको मेरे ख्याल से वो पाँच या छः परसेंट इंटरेस्ट मिलता है, इज इट राइट? छः परसेंट के ऊपर नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट बोल रही टैक्स भी तो बच रहा है ना तुम्हारा, तो इंटरेस्ट कम मिलेगा। उससे अच्छा टैक्स भर के भी जो अमाउंट आपको मिलेगा पाँच साल के बाद वो ज़्यादा रहेगा, और प्लस लिक्विडिटी आपके हाथ में है। आप म्यूचुअल फंड को कभी भी रिडीम कर सकते हैं, मतलब आज आप रिडीम करो, परसों नरसों दो या तीन दिन में आपके अकाउंट में पैसा आ गया, तो पूरी लिक्विडिटी हाथ में है, रिटर्न ज़्यादा मिल रहा है। तो ये आपको एज अ पोर्टफोलियो मैनेजर होना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली इंडिया में बहुत ही बहुत मिसगाइडेंस है, ओके, इन सब चीज़ों को लेकर। Then diversification, दूसरा आपको एक और चीज़ आपको क्या देखना है, रिस्क नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं होना चाहिए। इसलिए आपको पोर्टफोलियो को हमेशा डाइवर्सिफाइड रखना है। डाइवर्सिफाइड मतलब अलग अलग, एक तो एसेट क्लास में इन्वेस्ट करना है। एसेट क्लास का मतलब हो गया equity, FD, bond, real estate, गोल्ड, गोल्ड सिल्वर जो भी आप बोलो, ठीक है। तो ये हो गया asset class. Within equity also आपको 10 से 15 शेयर मिनिमम इन्वेस्ट करना चाहिए। मिनिमम 10 से 15 शेयर अलग अलग सेक्टर के इन्वेस्ट होने चाहिए। तो क्या होगा इसमें, कल को कोई भी कारण से अगर मार्केट खराब होता है, एक साथ सारे नहीं गिरेंगे। इक्विटी गिरेगा तो गोल्ड बढ़ेगा, इक्विटी गिरेगा तो गोल्ड बढ़ेगा, तो इसका नुकसान इधर का प्रॉफिट हो गया। विद इन टेन शेयर में भी सारे दस के दस नहीं गिरते हैं, पांच गिरेंगे तो पांच बढ़ भी जाएंगे। That is called diversification, जिसका हम इस चैप्टर में डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। और नेक्स्ट portfolio management का ऑब्जेक्टिव है, it should help you to save taxes. क्योंकि आप मान लो आप थर्टी परसेंट टैक्स ब्रैकेट में हैं, तो you need to find out कि मैं इन्वेस्टमेंट के जरिए कैसे अपनी टैक्स लायबिलिटी कम कर सकता हूँ। तो बहुत सारे इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज़ है जहाँ पर आप इन्वेस्ट करेंगे तो टैक्स लायबिलिटी कम हो सकती है। तो वो आपको पता होना चाहिए कि ट्रांजेक्शन को कैसे आप एग्जीक्यूट करें। इन्वेस्टमेंट को आप बारह महीने के अंदर बेचेंगे तो लॉन्ग शॉर्ट टर्म टैक्स लग जाता है, बारह महीने के बाद बेचेंगे तो लॉन्ग टर्म लगेगा, लेकिन दोनों के रेट में बहुत डिफरेंस है। Is it right? तो आप थोड़ा वेट करके बारह महीने के बाद बेचो। कई बार आपको सेट ऑफ मिलता है, लॉन्ग टर्म लॉस हुआ है तो आप उसको गेन के अगेंस्ट सेट ऑफ करो। सेक्शन एट्टी सी का अगर आप बेनिफिट लेना चाहते हैं तो वहाँ पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। कैपिटल गेन का मैंने पहले ही बताया, अगर आपको liquidity is not an issue for you तो आप टैक्स बेनिफिट भी ले सकते हो। मैं नहीं कह रहा हूँ कि आपको इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, बट आपको अपनी लिक्विडिटी देखनी। तुम्हारे पास ही पचास लाख रुपए है, तुम पूरे का पूरा पचास लाख बॉन्ड में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। फिर तुम्हारे पास ऑलरेडी दस करोड़ रुपए कहीं पड़े हैं और फिर तुम्हें पचास लाख अगर टैक्स सेविंग बॉन्ड में इन्वेस्ट करना है तो you can, ऐसा कुछ नहीं है। तो उसके लिए आपको पोर्टफोलियो मैनेज लगेगा, वो सब कैलकुलेशन करके बताएगा कि कहाँ कहाँ आपको इन्वेस्ट करना चाहिए जिससे सारे ऑब्जेक्टिव मीट हो सके। हाँ, एक चीज़ याद रखना, सारे ऑब्जेक्टिव एक साथ अचीव नहीं हो सकते हैं, कहीं ना कहीं थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है। अगर आप चाहेंगे कि मेरा प्रिंसिपल बिल्कुल सेफ रहे, एकदम घटे नहीं, तो फिर आप कैपिटल ग्रोथ को कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा। फिर आपको इक्विटी में इन्वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि इक्विटी में हो सकता है कभी इतना नुकसान हो कि आपका प्रिंसिपल से आप नीचे चले जाओ। दस लाख रुपए आपने शेयर मार्केट में लगाया, और शेयर मार्केट गिर गया उस साल, तो आठ लाख हो सकता है वो, ठीक है। तो थोड़ा बहुत आपको ध्यान में रखना है। ओवरऑल आपको आपकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी, आपकी लिक्विडिटी रिक्वायरमेंट, आपकी टैक्स स्टेटस, इन सबको समझकर आपको पोर्टफोलियो क्रिएट करना है। अगला है कि पोर्टफोलियो मैनेजर करता क्या है। पोर्टफोलियो मैनेजर क्या करता है? पहले तो आपसे पूछेगा कि आप कहाँ इन्वेस्ट करना चाहते हो, तो अपनी एसेट क्लास को पहले आइडेंटिफाई करो। तो हमने डिसाइड किया हम इक्विटी में, डेट में, एफडी में, गोल्ड में, सिल्वर में, रियल एस्टेट में, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करेंगे। तो ये आपने डिसाइड कर लिया। तो ये आपका पहला स्टेप क्या है कि कहाँ इन्वेस्ट करना है, कौन से एसेट क्लास में इन्वेस्ट करना है वो आइडेंटिफाई करना है। दूसरा आपको डिसाइड करना है कि इसमें वेट्स क्या होंगे। अब मैं रफली लिख रहा हूँ, आप बोलेंगे इक्विटी में बीस परसेंट, बॉन्ड्स डिबेंचर में दस परसेंट, एफ डी में दस परसेंट, गोल्ड में बीस परसेंट, रियल एस्टेट में फॉर एग्जांपल बीस परसेंट और म्यूचुअल फंड में बीस परसेंट, ऐसा हो गया एक रफ एग्जांपल। अब आपने प्रपोर्शन डिसाइड कर लिया, अगला स्टेप होगा स्पेसिफिक्स पे जाना है। अब आपको इक्विटी में आप बीस परसेंट डालोगे, इक्विटी शेयर में बीस परसेंट डालोगे, लेकिन विच इक्विटी शेयर, फिर आपको शेयर्स आइडेंटिफाई करने हैं। That is called security selection within asset class. Debenture bond में इन्वेस्ट करना है तो किस कंपनी के डिबेंचर बॉन्ड में इन्वेस्ट करना है। एफडी में इन्वेस्ट करना है तो कौन सी बैंक की एफडी में करना है, क्योंकि अलग अलग बैंक्स है। गोल्ड है तो गोल्ड में तो खैर दिक्कत नहीं है, रियल इस्टेट है, म्यूचुअल फंड में फिर आपको वापस डिसाइड करना है कि कौन से म्यूचुअल फंड या क्लास में इन्वेस्ट करना। तो ये आपका portfolio management में एक्टिविटी होती है। इसके अलावा एक चीज़ जो नहीं लिखी है, पोर्टफोलियो बनाने के बाद वापस उसको रिव्यू और रिवाइज भी करना पड़ता है। एक्चुअली फोर्थ पॉइंट होना चाहिए था review and revise, review and revise, और वो रिव्यू एंड रिवाइज वो हमेशा चलता रहेगा, review and revise. Next paragraph, ये थियरी क्वेश्चन एग्जाम में भी आ चुका है, इसको टिक करना। Sources of risk, sources of risk का मतलब है जब आप कोई भी सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करते हैं तो आप कुछ रिस्क लेते हो। कोई भी दुनिया में इन्वेस्टमेंट हंड्रेड परसेंट रिस्क फ्री नहीं है।
हाँ, वो लगभग हंड्रेड परसेंट है, लेकिन फिर भी थोड़ा तो रिस्क रहता ही है। ओके, इसमें जो कुछ रिस्क हमने ऑलरेडी अर्लियर चैप्टर जैसे बॉन्ड वैल्यूएशन, शेयर वैल्यूएशन में देखा भी है। एक एग्जांपल है इंटरेस्ट रेट रिस्क का। सपोज आपने बॉन्ड में इन्वेस्ट किया है या डिबेंचर में इन्वेस्ट किया, आपको याद होगा बॉन्ड और डिबेंचर की जो वैल्यू है it is inversely related to market interest rate, inversely related to market interest rate. यानी अगर मार्केट इंटरेस्ट रेट बढ़ा तो बॉन्ड की वैल्यू कम हो जाएगी। अगर आपने बॉन्ड को ट्रेडिंग के लिए रखा है तो, मैच्योरिटी तक होल्ड करने के लिए रखा है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि फिर तो आपको पूरा पैसा मिल जाएगा। लेकिन बहुत सारे जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो बॉन्ड्स में भी ट्रेडिंग करते हैं। आजकल बॉन्ड्स की भी ट्रेडिंग होती है, जैसे शेयर मार्केट में ट्रेडिंग होती है वैसे बॉन्ड्स का भी ट्रेडिंग होती है। तो उस केस में क्या होगा कि आपके पास दस करोड़ रुपए के बॉन्ड है और मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ गया दो परसेंट से मान लो, तो आपके बॉन्ड की वैल्यू अपने आप घट के एट पॉइंट फाइव करोड़ ऐसा इस टाइप का हो जाएगा। बैठे बैठाए नुकसान हो गया। तो जो लोग आपको बोलते हैं कि बॉन्ड्स डिबेंचर सेफ है, उनको बोलना नहीं, इसमें भी आपको रिस्क है। मार्केट रेट बढ़ने से बॉन्ड की वैल्यू घट सकती है, यानी कोई भी फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटी की वैल्यू मार्केट इंटरेस्ट रेट बढ़ने से घट सकती है। अगला रिस्क जो है वो इन्फ्लेशन रिस्क है, और ये डेट सिक्योरिटी या फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटी में बहुत ज़्यादा है, जो कि मैंने आपको बॉन्ड वैल्यूएशन में भी कहा था। गवर्नमेंट आपको बेवकूफ़ बनाती है वर्ल्ड ओवर। आपने इन्वेस्ट किया आज कितना, hundred rupees, government interest rate छः परसेंट है, तो एक साल के बाद एक सौ छः रुपया मिलेगा आपको। आप खुश हैं कि चलो प्रिंसिपल इंटैक्ट है, रेगुलर इनकम है, लेकिन सौ रुपये में आज आपको जो गुड्स सर्विसेज मिलती हैं और इन्फ्लेशन आठ परसेंट है मान लो, यही गुड्स एंड सर्विसेज आपको एक सौ आठ में मिलेगा, राइट। तो नॉमिनल सेंस में आपने छः परसेंट कमाया, बट रियल सेंस में आपको टू परसेंट का नुकसान हुआ रफली, ठीक है। मतलब अब आपको ये जो गुड्स एंड सर्विस कंज्यूम करते हैं आप, उसको कंज्यूम करना हो उतनी क्वांटिटी, तो आपको दो रुपये अपनी जेब से डाल के वही basket of goods and service आप खरीद पाओगे। तो क्या आपने रियली कुछ गेन किया है? नहीं।
इसलिए आप जब भी इन्वेस्ट करते हो तो आपको ये देखना है कि आपको जो रिटर्न मिल रहा है, it should be more than inflation rate, it should be more than inflation, तब आपका कुछ रियल गेन हो रहा है, otherwise you are a losing, you are a loser on investment. Invest करके इंटरेस्ट प्राप्त करके भी आपको लॉस हो रहा है बिकॉज इन्फ्लेशन इतना ज़्यादा है। ये चीज़ गवर्नमेंट बताती नहीं है। इंडिया में पूरा जो कंट्री है वो नेगेटिव रिटर्न कमा रहा है इन रियल सेंस, बिकॉज वही गुड्स एंड सर्विस आप एक साल के बाद उस पैसे से नहीं खरीद पाओगे। ठीक है, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, गवर्नमेंट जो भी स्टेटिस्टिक्स देती है वो सही नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट जानती है अगर मैंने पब्लिक में अनाउंस कर दिया कि इन्फ्लेशन चौदह परसेंट है तो अगले साल मेरी सरकार गई। ठीक है, बहुत ही मैन्युपुलेटेड रहता है वो, इन द सेंस कि जिस जिस मेन मेन आइटम के भाव बढ़ते हैं वो शायद उस इन्फ्लेशन के कैलकुलेशन में घुसता ही नहीं है वो, राइट। तो उसका भी फॉर्मूला है, वो मैं अभी क्लास में नहीं बताऊंगा, बट वो बहुत ही डाउटफुल फॉर्मूला है। अगला जो रिस्क आपको मानना चाहिए जब आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हो, यूजुअली शेयर मार्केट में बिजनेस रिस्क है। सर बिजनेस रिस्क क्या होता है? जब आप किसी भी कंपनी का शेयर खरीद रहे हो तो उस कंपनी का जो बिजनेस रिस्क है अब आप उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हो, इज इट राइट? तो सपोज मैंने कोई टेक्नोलॉजी कंपनी में शेयर खरीद लिया, तो अब मेरा टेक्नोलॉजी कंपनी में रिस्क क्या रहता है? Change in technology, technology change हो जाती है, और कई बार टेक्नोलॉजी इतना चेंज हो जाती है कि ये कंपनी का सर्वाइवल चैलेंजिंग हो जाएगा या उसको रिकवर करने में बहुत टाइम लगेगा वापस। तो ये रिस्क मेरे सर पे आ गया, उसका शेयर का भाव टूट जाएगा, तो मैंने जो इन्वेस्टमेंट किया मेरा भी भाव टूट गया। कुछ कंपनीज में बिजनेस रिस्क का रॉ मटेरियल नहीं मिलता है, बिजनेस रिस्क है रॉ मटेरियल नहीं मिलता है। कुछ कंपनी में रिस्क है नए नए कॉम्पिटिटर तुरंत तैयार हो जाते हैं, मतलब कंपटीशन रोकना बहुत मुश्किल है। ईजिली आपका मॉडल जो है वो कॉपीएबल है, तो वहाँ पर आपका बिजनेस रिस्क है, क्योंकि जैसी कॉम्पिटिटर बढ़ेंगे आपका प्रॉफिट मार्जिन स्क्वीज होता जाएगा, मार्केट शेयर कम होता जाएगा। ठीक है, कुछ सालों तक एयरटेल एकदम मोनोपोली राज कर रही थी, अचानक ये जियो वाले घुस गए, हालत ख़राब कर दी उसने कंपटीशन कर करके, राइट। तो वो बिजनेस रिस्क है वो। तो शेयर मार्केट में ये बहुत बड़ा रिस्क है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ शेयर मार्केट में शेयर को इन्वेस्ट करने के पहले कंपनी का बिजनेस मॉडल समझना चाहिए आपको कि उस बिजनेस मॉडल में कितना रिस्क है और क्या आप उस रिस्क को एब्जॉर्ब कर पाएंगे या नहीं। अगला रिस्क जो है फाइनेंशियल रिस्क है। फाइनेंशियल रिस्क यानी कि अगर आपने किसी कंपनी में इन्वेस्ट किया है, उस कंपनी का डेट इक्विटी रेशियो हाई है, तो आप बोलेंगे तो कंपनी का रिस्क है, मेरा रिस्क थोड़ी है, ये रिस्क तुम्हारा ही है। क्योंकि अगर कंपनी के डेट इक्विटी रिस्क ज़्यादा है तो वो कंपनी डिफ़ॉल्ट करेगी, कर सकती है। जैसे इंडिया में इतनी सारी जो कंपनी अभी डूबने के कगार पे हैं, चाहे वो जेट एयरवेज हो और एक और एयरलाइन का क्या नाम है, स्पाइस जेट हैं, गो फर्स्ट हैं, जेट एयरवेज ऑलरेडी कई सालों से डाउन है। इन सब कंपनीज में एक कॉमन डिनोमिनेटर क्या है? हाई फाइनेंशियल रिस्क, क्योंकि बहुत डेट ले रखा है, बहुत डेट ले रखा है। तो इसलिए अल्टीमेटली क्या होता है कि किसी भी कारणवश अगर मार्केट ख़राब हो गया, आपका सेल्स कम हो गया, तो आप डेट पे नहीं कर पाओगे, और डेट पे नहीं कर पाएंगे तो कंपनी बंद, क्रेडिटर आपके सिर पे चढ़ जाएगा, एम्प्लॉयज़ आपके सिर पे चढ़ जाएंगे, सैलरी मांगेंगे, बैंक वाले आपके ऊपर आ जाएंगे। तो ये रिस्क है, ठीक है। जैसे मैंने एक धीरूभाई अंबानी की बुक पढ़ी थी, बिजनेस महाराजास, उसमें एक लाइन है, धीरूभाई अंबानी बैलेंस शीट जब देखते थे तो सबसे पहले देखते थे डेट कितना है। उनका था डेट अगर उनको लगता है कि ज़्यादा है, हर बिजनेस में डेट हो सकता है, जैसे बैंक है, बैंक की बुक में डेट होना ही उनका मॉडल ही वही है, इससे लेने का उसको देने का। तुम बोलोगे कि बैंकिंग बिजनेस में डेट नहीं होना चाहिए तो बैंक काम कैसे करेगी। एनबीएफसी है, Bajaj finance company for example, उनका काम ही है लोगों से कर्ज लेना, डेट लेना। आपसे एफडी लेते सात साढ़े सात परसेंट पे और सामने वाले को पंद्रह परसेंट, अठारह परसेंट, बीस परसेंट पे देते हैं वो उनका। तो उनके उनके लिए डेट हो सकता है पाँच परसेंट, पाँच छः का रेशियो, बट बहुत सारी कंपनी में डेट की जस्टिफिकेशन नहीं है। आप सॉफ्टवेयर कंपनी, किस बात का डेट चाहिए आपको? चाहिए बट इतना भी नहीं चाहिए ना, फाइव इस टू सिक्स के रेशियो में, तो वो रिस्क आपके ऊपर है। और जो अगला रिस्क है लिक्विडिटी रिस्क, मतलब आप इन्वेस्टमेंट को बेच नहीं पाओगे, वो मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर दिया है। कुछ कुछ टैक्स सेविंग इंस्ट्रूमेंट में रिस्क रहता है। एक बार आपने टैक्स सेविंग पर्पस के लिए इन्वेस्ट कर दिया, तीन साल, पाँच साल, छः साल, दस साल आपका अमाउंट ब्लॉक हो गया। <coughs> प्राइवेट कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे उसके शेयर को ट्रेड नहीं कर पाओगे। लैंड में इन्वेस्ट कर दिया, रियल इस्टेट में इन्वेस्ट कर दिया, उसको सेल करना बहुत मुश्किल है। और एक रिस्क, मार्केट रिस्क, जो कि पूरी तरह अनप्रेडिक्टेबल है, यानी मार्केट में कभी भी कुछ भी हो सकता है, चाहे वो शेयर मार्केट हो, बॉन्ड मार्केट हो, रियल इस्टेट मार्केट हो, वो रिस्क आपको लेकर ही चलना है। ठीक है, सब कुछ अच्छा रहेगा, कंपनी प्रॉफिट भी कर रही है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ग्रोथ हो रहा है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ है, cash flow from operating activity positive और ग्रो कर रहा है, अचानक कोरोना आ गया, मार्केट क्रैश, अचानक युद्ध हो गया, रशिया यूक्रेन में युद्ध हो गया, आपको उससे कोई लेना देना ही नहीं है। ठीक है, आपका बिजनेस का रशिया से और यूक्रेन से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन पूरा स्टॉक मार्केट ही क्रैश हो रखा है, तो तुम भी क्रैश। तो ये जानते हुए आपको इन्वेस्ट करना है। और अगर आप पोर्टफोलियो मैनेजर बनेंगे तो ये वाला पेज उठा के पहले उसको समझाना कि देखो भैया ये रिस्क है, क्योंकि बहुत लोग आते हैं मेरे पास, सर बताइए ना कौन से शेयर में इन्वेस्ट करें, तो पहले मैं उसको बोलता हूँ ये रिस्क है, समझ लो, फिर इन्वेस्ट करो। रिस्क लेने में कोई बुराई नहीं है। आप लोग सीए कर रहे हैं, पता है कितना रिस्क है। इस पिरामिड को देखो, अपने आप रिस्क समझ में आ जाएगा। ये फाउंडेशन है, ये इंटर है और ये फाइनल है। सौ बच्चे यहाँ पे आते हैं, यहाँ बीस पहुँच पाते हैं, ये बीस में से चार यहाँ पहुँच पाते हैं, फिर इस चार में से जो बाहर निकलता वो एक होता है। ठीक है, फिर भी मैंने बहुत हाई प्रोबेबिलिटी ली, बीस परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट। तो इस रिस्क के साथ एक बच्चा सीए कोर्स ज्वाइन करता है कि सौ लोग जो ज्वाइन करेंगे उसमें फर्स्ट अटेम्प्ट में सिर्फ एक ही व्यक्ति बाहर निकल पाएगा। That is the statistics. बीस परसेंट, बीस परसेंट और पच्चीस परसेंट मैंने पासिंग परसेंटेज अगर मैं लेके चलता हूँ, फिर क्या लोग सीए करना बंद कर दिए हैं क्या? नहीं, रिस्क तो है, लेकिन आपको रिस्क समझना है, अपनी रिस्क टॉलरेंस को समझना है और उसके बाद इन्वेस्ट करना है। अगर आपको लगता है आप रिस्क नहीं ले सकते इतना, तो फिर उस सिक्योरिटी में इन्वेस्ट मत करो। Is it right? फिर उस सिक्योरिटी में इन्वेस्ट मत करो।
पहले जब मैं स्टार्टिंग में सिर्फ लार्ज कैप में इन्वेस्ट करता था, टॉप हंड्रेड कंपनीज में, उस समय मुझे लगता था यार इतनी मेहनत से पैसे कमाते हैं, पूरा दिन भर पढ़ाते हैं, नोट्स बनाते हैं, स्टूडेंट का डाउट सॉल्व करते हैं, ऑफिस में जीएसटी, टीडीएस, इनकम टैक्स, उसका भी झंझट पालो, पीएफ भरो, ये वो करो, तो रिस्क नहीं लेते। लेकिन अब मुझे समझ में आ गया स्टॉक मार्केट, तो अब मैं स्मॉल कैप में भी इन्वेस्ट कर देता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि मैं रिस्क समझ रहा हूँ, बैलेंस शीट एनालाइज कर रहे हैं, ठीक है रिस्क है, but I understand the risk. तो रिस्क समझने के बाद आप इन्वेस्ट कर सकते हो। लेकिन अभी भी मैं क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट नहीं करता, क्योंकि उसका रिस्क अभी भी मुझे नहीं समझ में आया। जिस दिन उसका रिस्क समझ में आ जाएगा वहाँ भी करेंगे, ठीक है। उसके ऊपर मैंने स्टडी कभी की नहीं है बहुत ज़्यादा कि उसमें क्या मॉडल है वो। फिलहाल जो दूर से लगता है कि बहुत रिस्क है, लेकिन क्या आपको लगता नहीं क्रिप्टो करेंसी में भी लाखों लोग इन्वेस्ट करते हैं? करते हैं, लाखों करोड़ लोग करते हैं, क्योंकि उनको वो रिस्क पसंद है, वो रिस्क समझ में आता है, इसलिए वो भी गलत नहीं है। बट then आपकी रिस्क टॉलरेंस और उसमें जो रिस्क है वो मैच होना चाहिए, right. Next come to calculation. अब आपको आज का एक पहला फॉर्मूला मिलने वाला है। Investment is all about return and risk. याद रखना, ये पूरा चैप्टर ये दो वर्ड के इर्द गिर्द घूमने वाला है आज के बाद, अभी से, रिटर्न एंड रिस्क। दूसरी बात याद रखना, हम जब कहीं इन्वेस्ट करते हैं तो हमें उस एसेट के साथ या उस सिक्योरिटी के साथ कोई इमोशनल अटैचमेंट नहीं होना है। हमें देखना है कि भैया उसमें रिटर्न कितना मिल रहा है इतना रिस्क लेने पर, राइट। इमोशनल अटैचमेंट होकर अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो फिर आप इन्वेस्टर नहीं है, फिर फिर आप भक्त हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस रिस्क के एवज में मुझे इतना रिटर्न मिलता है, इस रिटर्न के लिए मुझे इतना रिस्क लेना है। Then what is the return? Return is the compensation. अभी आपकी बुक में सब लिखा हुआ, सिर्फ सीक्वेंस ऊपर नीचे हो सकता है, जस्ट फॉर एक्सप्लेनेशन मैंने सीक्वेंस थोड़ा बदला है कि return is the compensation that an investor gets for parting with his liquidity. जब आप इन्वेस्ट कर रहे हो, आपकी लिक्विडिटी आप दूसरों को दे रहे हो। अभी आपके पास मान लो दस हजार रुपये हैं, आपने उसको बैंक एफडी में डाला, आपका तो दस हजार रुपया ब्लॉक हो गया, बैंक के पास लिक्विडिटी आ गई, तो आप चाहते हैं उसके बदले में आपको कॉम्पनसेशन मिले। आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हो एक लाख रुपए, तो आपका लाख रुपया तो उधर ब्लॉक हो गया ना, अब आप उस लाख का कुछ नहीं कर सकते। तो लिक्विडिटी आप जब किसी और के हाथ में देते हो तो बदले में उसका रिटर्न चाहिए। The stocks are bought and sold on the basis of, हाँ, अब ये वर्ड एक्सपेक्टेड को अंडरलाइन करना है।
शेयर मार्केट में जब हम कोई भी स्टॉक खरीदते हैं तो हमारे दिमाग में एक एक्सपेक्टेड रिटर्न होता है। कहीं ना कहीं दिमाग के अंदर एक एक्सपेक्टेड रिटर्न की उम्मीद रहती है कि मुझे इतना रिटर्न मिलेगा। और एक्सपेक्टेड रिटर्न हम कैसे निकालते हैं? Is based on past return, यानी हम उसका हिस्ट्री देखते हैं कि पास्ट में इसने कितना रिटर्न दिया है और उसके बेसिस पे हम उसका फ्यूचर का रिटर्न एस्टिमेट करते हैं। ऑफ कोर्स अगर एकदम ही नई कंपनी रहेगी तो उसके लिए हम प्रोजेक्ट प्रोजेक्टेड रिटर्न लेंगे, लेकिन जो एग्जिस्टिंग कंपनी है उसके लिए उसके पास डेटा के बेस पे हम एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालते हैं। अब एक्सपेक्टेड रिटर्न कैसे निकालेंगे? मान लो कोई कंपनी का पाँच साल का स्टोरी ऐसा है, उस कंपनी ने पिछले पाँच सालों में ये रिटर्न जनरेट किया है, तो या तो मैं सिंपल एवरेज निकाल लूँगा या फिर वेटेड एवरेज, या फिर वेटेड एवरेज। वेटेड एवरेज में हम क्या करते हैं, ये सिंपल एवरेज का फॉर्मूला है, simple average return. Depending upon the data given and the situation, I will apply either simple average or weighted average. Okay, तो सिंपल एवरेज तो आपको पता है, जैसे स्कूल में सिखाया गया, जितने ऑब्जर्वेशन उसको ऐड करके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करो। और कई बार हम प्रोबेबिलिटीज लगाते हैं, मुझे दस परसेंट मिलेगा इसकी फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी है, बीस परसेंट मिलेगा इसकी थर्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी है, पंद्रह परसेंट मिलेगा इसका ट्वेंटी परसेंट प्रोबेबिलिटी है। तो मुझे क्या करना होगा, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना होगा। Expected return will be ten into point five, twenty into point three, fifteen into point two, total fourteen percent. इसको हम बोलते हैं expected return. This is called weighted average return based on probability, क्योंकि शेयर मार्केट में आप किसी चीज़ को एक्यूरेटली प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं। आपको देखना है कि कितना क्या-क्या रिटर्न मिल सकते हैं और उनकी क्या-क्या प्रोबेबिलिटीज हैं। Based on that we compute expected return. Note of warning, expected return may or may not be realized, but it is a basis for decision making. It's a basis for decision making, क्योंकि डिसीजन मेकिंग के लिए आप क्या करेंगे, आप ये देखेंगे स्टॉक ने पिछले बीस सालों में क्या रिटर्न दिया है। जरूरी नहीं कि इक्कीसवें साल भी वही रिटर्न आएगा, बोलो हाँ या ना।
जरूरी नहीं कि इक्कीसवें साल भी वही रिटर्न आएगा। अब एक गोल्डन रूल आज के लिए, other things remaining same, the option with higher expected return is selected. तो आपको जब क्वेश्चन करोगे तो दो स्टॉक है ए और बी, दोनों का एक्सपेक्टेड रिटर्न आपको दिया हुआ है दस और बारह, दोनों का रिस्क दिया हुआ है आठ आठ। अब रिस्क सेम है तो आप किस सिक्योरिटी को सिलेक्ट करेंगे? रिस्क सेम है तो आप बी को सिलेक्ट करेंगे। अगर बाकी सारे फैक्टर्स कॉमन है, सिर्फ रिटर्न डिफरेंट है, तो जहां रिटर्न ज़्यादा होगा उस ऑप्शन को सिलेक्ट किया जाएगा। Is it right? जहां ऑप्शन ज़्यादा होगा उस रिटर्न को सिलेक्ट किया जाएगा। एंड <clears throat> अगला क्वेश्चन है, रिटर्न कहाँ से आता है? सिक्योरिटी मार्केट में अगर आप इन्वेस्ट करेंगे, return will be in the form of either dividend और इंटरेस्ट। डेट सिक्योरिटीज में करेंगे इंटरेस्ट मिलेगा, इक्विटी शेयर या म्यूचुअल फंड में करेंगे डिविडेंड मिलेगा, आपको कभी बोनस भी मिलता है। एंड शेयर मार्केट में ज़्यादातर आप इसके लिए इन्वेस्ट करते हैं, उसमें कैपिटल गेन मिलता है। तो the person holding security will get return in the form of interest, dividend, bonus, capital gain by holding that investment. अब एक फॉर्मूला मैं आपको दूंगा, उसके पहले उसको समझाऊंगा। The return will be in the two form. तो जनरली इस चैप्टर में हम लोग, इस चैप्टर में हमारा मेन जो अंडरलाइंग सिक्योरिटी है वो है स्टॉक या शेयर, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर म्यूचुअल फंड है, बॉन्ड हमने देख लिया। तो हमारा इस चैप्टर में मेन थीम रहेगा शेयर या स्टॉक। इसको स्टॉक भी बोलते हैं, शेयर भी बोलते हैं, जो बोलना बोलो। स्टॉक में हम इन्वेस्ट करते हैं तो किसी पर्टिकुलर पीरियड में, होल्डिंग पीरियड में, किसी पर्टिकुलर होल्डिंग पीरियड में हमें दो प्रकार के रिटर्न मिलेंगे। एक तो इस पीरियड में आपको डिविडेंड मिलेगा कहीं ना कहीं, ठीक है, और दूसरा जब आप शेयर बेचेंगे उसके एंड में तो आपको कैपिटल गेन होगा। तो मेरा रिटर्न कितना हुआ? Dividend plus capital gain. Dividend को हम डी या डी वन लिखेंगे और कैपिटल गेन को P one minus P zero. समझ में आया? ब्रैकेट में लिख दो वहां पे, डिविडेंड को D, capital gain is P one minus P zero.
फॉर्मूला समझने के पहले एक एग्जाम्पल लेते हैं। रफ में एक एग्जाम्पल आसपास लिख लेना सिर्फ समझने के लिए। सपोज आपने एक टाटा मोटर्स का शेयर लिया, कंपनी का नाम है टाटा मोटर्स। फर्स्ट जनवरी 2024 को आपने शेयर खरीदा सात सौ रुपये में। डिविडेंड मिला इस शेयर पे 2024 में डिविडेंड मिला फॉर एग्जांपल बीस रुपया, और थर्टी वन ट्वेल्व ट्वेंटी फोर को इसकी वैल्यू हो गई है मान लो आठ सौ पचास रुपया। तो बहुत ही कॉमन सेंस वाला सवाल है कि इन्वेस्टर को टोटल रिटर्न इन परसेंटेज क्या मिला। सात सौ रुपये आपने इन्वेस्ट किया तो सात सौ डिनोमिनेटर में रखना है आपको। सात सौ रुपया इन्वेस्ट किया आपने और इनकम क्या मिली, एक तो डिविडेंड मिला बीस रुपया और एक कैपिटल गेन मिलेगा आपको डेढ़ सौ का, क्योंकि सात सौ में खरीदा आठ सौ पचास में बेचा, इंटू हंड्रेड कर दो तो आपको परसेंटेज आएगा। जरा करके बताना कितना।
Twenty four point two nine twenty four point two nine.
हाँ, वेरी गुड, 24.29%। इसको हम बोलते हैं होल्डिंग पीरियड रिटर्न। तो आज आपके लाइफ में एक फॉर्मूला आएगा, holding period return equal to D T, D T मतलब dividend of the current year, आपकी बुक में भी लिखा हुआ है, plus P T price at the end, नीचे लिखा हुआ उसका meaning, P T minus one, P T minus one एक साथ है, price at the beginning divide by price at the beginning. या फिर आप सीधा ऐसा लिखो, हम लोग अपनी क्लास में ये लिखने वाले हैं, D one plus P one minus P zero upon P zero. ठीक है, अगर ये टी, टी वन में आपको दिक्कत है माइनस वन में, तो आप पी वन और पी जीरो लिखना। This is holding period return. अगर आप छः महीने के लिए होल्ड कर रहे थे तो छः महीने का रिटर्न आ गया। फिर ये एनुअलाइज करना हो तो उसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो पर एनम रिटर्न आ जाएगा। अभी एक और नीचे है line, riskless securities. What are riskless securities? चलो गेस करना आज। Riskless securities, option A mutual fund, option B equity share, option C gold, option D government security. Which of these is riskless securities? Government security. क्या सोचकर आपने गवर्नमेंट सिक्योरिटी को टिक लगाया?
कुछ तो दिमाग में चल रहा होगा ना, आपने डिसीजन लिया तो आपका दिमाग प्रोसेस कर रहा होगा, म्यूचुअल फंड में रिस्क है, इक्विटी में रिस्क है, गोल्ड में रिस्क है, लेकिन गवर्नमेंट सिक्योरिटी में आपने कहा रिस्क नहीं है। तो कोई तो आपने बेंचमार्क यूज किया होगा उस डिसीजन को लेने के लिए। Certainty, very good. तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी में आपको सर्टेनिटी है। सर्टेनिटी का मतलब क्या होता है? What is certainty? भरोसा। सर्टेनिटी का मतलब जो हमारा एक्चुअल आउटकम होगा it will be equal to expected outcome. इस चैप्टर में सर्टेनिटी का मतलब है actual outcome is equal to expected outcome. जब आप गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीदते हो ना, उसमें आपको पहले दिन ही बता देते हैं वो कि इस पे आपको आठ परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा। पाँच साल के बाद भी जब आप जाओगे तो आपने जो अमाउंट इन्वेस्ट किया है उसमें आठ परसेंट से वो कैलकुलेट करेंगे और आपको उतना अमाउंट देंगे। यानी पाँच साल बाद भी जो अमाउंट मिलेगा वो आपको आज ही पता है। लेकिन जब आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करोगे तो म्यूचुअल फंड में जो आपका एक्सपेक्टेड आउटकम है वो एक्चुअल आउटकम के साथ मैच नहीं हो सकता है। हो गया तो तकदीर अच्छी है, but it may not match also, it may not match also. Do you agree? It may not match also. तो वो रिस्क है। वही चीज़ इक्विटी मार्केट के साथ भी है, कम भी मिल सकता है, ज़्यादा भी मिल सकता है। ज़्यादा मिला तो भी रिस्की है, कम मिला तो भी रिस्की है, because वो वेरी कर रहा है अपने एक्सपेक्टेड आउटकम से। Same thing about gold also, is it right? इसलिए इसको हम गवर्नमेंट सिक्योरिटी को हम रिस्कलेस कहते हैं, because उसमें अगर जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, सर्टेनिटी वर्ड जो आपने यूज़ किया और जो आपको एक्चुअली मिलेगा वो सेम रहता है। ठीक है, सिंपली आपको कोई बोले तो आपको बोलना expected return is equal to actual return, hence it is riskless security. एक क्वेश्चन भी वहां पे लिखा हुआ है, इसको सॉल्व कर देंगे। Suppose we buy a security for hundred rupees, तो आपका बेस हंड्रेड हो गया, and know that it would pay rupees ten in cash, इसमें दस रुपया मिला, पहले दिन ही आपको पता है इसमें दस रुपया इंटरेस्ट मिलेगा, and it would be worth one hundred ten at the end of the year. तो आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न बीस परसेंट है, दस रुपया इंटरेस्ट, दस रुपया कैपिटल गेन, बीस रुपया डिवाइड बाय हंड्रेड, ठीक है, तो बीस परसेंट। अगर आपको ईयर एंड में बीस परसेंट ही मिला, या आपको पहले से ही पता था कि इसमें आपको दस रुपया इंटरेस्ट और एक सौ दस पे आप बेच पाओगे, then it will become a riskless security.
इन्वेस्टर जब इन्वेस्ट करता है रिस्कलेस सिक्योरिटी में तो उसको बहुत ही कम रिटर्न मिलेगा क्योंकि वो रिस्क नहीं ले रहा है वो। लेकिन जब वो रिस्की सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करेगा तो उसकी एक्सपेक्टेड रिटर्न ज़्यादा होगी, क्योंकि वो बोलेगा अगर मुझे रिस्क फ्री सिक्योरिटी जितना ही अगर रिटर्न यहाँ भी मिल रहा है तो मैं वहीं इन्वेस्ट करूँगा ना, फिर यहाँ क्यों इन्वेस्ट करूँगा। तो रिस्की सिक्योरिटी में एक्सपेक्टेड रिटर्न ज़्यादा होता है क्योंकि investor is taking risk, and if is taking risk he would expect a compensation for taking risk, that is called risk premium. Risky security को रिस्की सिक्योरिटी क्यों कहते हैं? Because expected return and actual return may not match. Actual return can be different from expected return, that is risky. और जहां पे डेविएशन का जितना ज्यादा चांस है, जहां पे उसको हम उतना रिस्की सिक्योरिटी कहते हैं। ओके, उसको उतना रिस्की सिक्योरिटी कहते हैं। तो जिसमें मिनिमम जीरो डेविएशन हो वो हो गया आपका रिस्क फ्री सिक्योरिटी, जिसमें थोड़ा डेविएशन के चांस है कम रिस्की सिक्योरिटी, जिसमें ज़्यादा डेविएशन के चांस है और ज़्यादा रिस्की सिक्योरिटी। करेक्ट। हम लोग कहते हैं ना स्मॉल कंपनीज या small cap shares are riskier and large cap companies या large cap shares are less risky. सीधा बात है, यहाँ पर अगर आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न 15 है तो डेविएशन मान लो 10 से 20 के बीच में होगा, कम हो गया तो 8 9 10। स्मॉल कैप में आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न 18 है तो यहाँ पे माइनस थर्टी से लेकर 50 तक हो सकता है, 30% नीचे भी जा सकता है, वो 50 भी जा सकता है, तो डिविएशन बहुत है, इसलिए हम इसको ज़्यादा रिस्की कहते हैं। Okay, risky securities are those whose return cannot be forecasted with certainty. There is always a risk involved that cash flow may not be, may not result as expected. यानी जो उम्मीद कर रहे थे और जो एक्चुअली मिला उसमें डेविएशन हो सकता है। And the market price can fluctuate in either direction. For example, shares, mutual fund, gold, land, ये सब रिस्की इन्वेस्टमेंट है। तो आज का पहला फॉर्मूला आपके पास याद होगा, D one plus P one minus P zero upon P zero is equal to holding period return in percentage. ठीक है, अब हमारा अगला कार्यक्रम है how to calculate return for risky security. How to calculate return for risky security. तो यहाँ पर हम प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन मेथड यूज करते हैं।
यानी वेटेड एवरेज मेथड यूज करते हैं। रिस्की सिक्योरिटी में आपको रिटर्न जो है वो 10 भी मिल सकता है, 11, 12, 13, 14, 15, 16। तो आपको एस्टिमेट करना है कि इस सिक्योरिटी में क्या-क्या रिटर्न मिल सकते हैं। ओके, मैंने कुछ ही लिखे हैं, प्रैक्टिकली आप और भी ज़्यादा लिख सकते हो रेंज की, ये भी मिल सकता है, ये भी मिल सकता है, ये भी मिल सकता है। और फिर हम क्या करेंगे, उनको प्रोबेबिलिटी असाइन करेंगे। फिर हम उनको प्रोबेबिलिटी असाइन करेंगे, for example point one, point two, point two, point two, point one, point one, point something like this, and then we calculate what is called expected return. उसमें आपको इसको मल्टीप्लाई करना है और ऐड करना, that is weighted average return और प्रोबेबिलिटी वेटेड रिटर्न। ठीक है, तो आपकी बुक में ना एक एग्जाम्पल है, उसको वहीं पे सॉल्व करेंगे बुक के अंदर में ही। एक इन्वेस्टर है, उसने आइडेंटिफाई किया कि किसी स्टॉक में 5 रिटर्न पॉसिबल है। ये 5 रिटर्न जो मैं नीचे दिखाने जा रहा हूँ, और इनकी प्रोबेबिलिटी भी उसके साथ-साथ लिखी हुई है। तो आप देखेंगे एक टेबल दिया हुआ है आपको वहाँ पे। इन्वेस्टर को लगता है अगर मैं इस स्टॉक में इन्वेस्ट करता हूँ तो मुझे 20, 21, 22, 23, 24 ये 5 पॉसिबल रिटर्न है और ये उनकी प्रोबेबिलिटीज़ हैं। अब आपको इसका एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है, तो क्या करेंगे, नीचे टेबल में लिखना है आपको। उसी बुक में नीचे एक टेबल बना हुआ है, उसी बुक में एक नीचे टेबल बना हुआ है। बोलो जी, एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना आएगा, मल्टीप्लाई करके ऐड करना है, 21.7 आ रहा है, चेक करना, 20 into point fifteen, three, twenty one into point two, four point two, twenty two into point five, eleven, twenty three into point ten, two point three and twenty four into point zero five, one point two total. इस 21.27 को क्या, 21.7 को हम बोलेंगे एक्सपेक्टेड रिटर्न। एक्सपेक्टेड रिटर्न मतलब based on past data analysis आपको लगता है कि 21.7% would be my expected return. Expected return means average return.
Expected return means average. इसका कोई फायदा है? क्योंकि आपको जो अगले साल जो रिटर्न आएगा वो जरूरी नहीं है कि 21.7 आएगा। क्या इसका कोई फायदा है? यस, डिसीजन मेकिंग के लिए। मान लो कोई दूसरा स्टॉक है, उसका एक्सपेक्टेड रिटर्न 20 आ रहा है, इस अज्यूम करेंगे दोनों का रिस्क बराबर है, तो आपको डिसीजन लेना है फिर, तो जिसका एक्सपेक्टेड रिटर्न ज़्यादा होगा आप उसे सिलेक्ट करेंगे। हो सकता है अगले साल उस दूसरे वाले का रिटर्न ज़्यादा आ जाए, लेकिन आज अगर मुझे डिसीजन लेना हो on the basis of risk and return, security which has higher expected return for a given level of risk, that security will be selected. Is it right? Other factors remaining constant, security which will have higher return will be selected. तो आप आपकी बुक में एक फॉर्मूला और लिखना, वैसे सेंटर ऑफ द पेज में लिखा हुआ ही है, expected return is equal to, ये एक और formula, summation probability into return, simple. ये हमने क्या किया यहाँ पे, जब टोटल लिया इसको हम बोलते हैं समेशन, ठीक है, और जितने भी प्रोबेबिलिटी और रिटर्न दिया था उन सबको पहले मल्टीप्लाई करना है, जो कि P इंटू आर है। जितने ऑब्जर्वेशन उनका प्रोबेबिलिटी और रिटर्न को मल्टीप्लाई करना है और टोटल करना है। तो this is the symbol for summation. तो ये दो फॉर्मूले हो गए। मैं आपको फॉर्मूला बार बार रिवाइज भी करवाऊंगा। पहला फॉर्मूला था हमारा होल्डिंग पीरियड रिटर्न का, ठीक है, कोशिश करेंगे चैप्टर खत्म होते होते आपको सारे फॉर्मूले दिमाग में बैठ जाए। और दूसरा फॉर्मूला था एक्सपेक्टेड रिटर्न का, समेशन प्रोबेबिलिटी इनटू रिटर्न। बस आपको बहुत ज़्यादा मैथमेटिक्स में नहीं घुसना है, हमारा काम हो जाए उतना हमें सीखना है, राइट। अब जो नेक्स्ट चीज़ है जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है वो है रिस्क। रिस्क यानी क्या? इस चैप्टर में रिस्क का मतलब है the probability of losing money. और रिस्क का मतलब क्या होता है? रिस्क का मतलब होता है actual outcome can deviate from expected outcome.
That is risk. यानी कि जो आप उम्मीद कर रहे हो उसके विपरीत आपका रिजल्ट आ सकता है। जैसे सीए एग्जाम को रिस्की एग्जाम कहते हैं, राइट? क्यों? बेचारा स्टूडेंट क्या उम्मीद लेकर बैठा रहता है और क्या हो जाता है। आप सब तो खुद ही गवाह हैं अपने साथ, है कि नहीं? बीकॉम एग्जाम को हम रिस्की एग्जाम नहीं बोलते हैं, सुन के भी हंसी आती है। यानी फर्स्ट ईयर का जब बीकॉम का फॉर्म भरते हैं ना, उसी दिन पता रहता है कि तीन साल बाद इतने तारीख को मैं ग्रेजुएट हो जाऊंगा। जब फाउंडेशन का फॉर्म भरते हैं ना, उस दिन कोई पता नहीं रहता है कि मेरा आखिरी पेपर किस तारीख को होगा। यही डिफरेंस है, समझ में आ गया? तो risk means probability of losing money. Second point, काफ़ी लोग इमोशनल हो गए सुन के, कोई बात नहीं। रिस्क रेफर्स टू वेरिएबिलिटी और वोलाटिलिटी ऑफ रिटर्न, यानी रिटर्न जो है वो वेरी कर सकता है, एक्सपेक्टेड और एक्चुअल में वेरिएशन हो सकता है। एक और पॉइंट लिखा है मैंने, situation where actual outcome may deviate from the expected outcome. ये रिस्क का डेफिनेशन है। Risk means a possibility that actual outcome may deviate from expected outcome. कुछ भी आप करो, कुछ भी करो, रिस्क है। कुछ नहीं भी करेंगे उसमें भी रिस्क है। कोई रिस्क नहीं लेंगे तो वो भी एक रिस्क है। ओके, बस यही है कि रिस्क आपको जानना है कि मैं कितना रिस्क ले रहा हूं। Risk can not be avoided but risk can be measured. Risk can not be avoided but risk can be measured. और एक बार आप रिस्क मेजर कर सकते हैं तो अकॉर्डिंगली आप डिसीजन ले सकते हैं। Is it right? Accordingly आप डिसीजन ले सकते हैं कि हाँ ये इतना रिस्क है इस चीज़ में तो मैं ये डिसीजन ले सकता हूँ या नहीं। सीए एग्ज़ाम में भी रिस्क है, लेकिन आपको पता है कि 20 से 25% पासिंग होने की प्रोबेबिलिटी है। इतना रिस्क मैं अब्जॉर्ब कर सकता हूँ, तभी आप लोग यहाँ बैठे हैं आज। ठीक है, मैं आपको बोलूँगा यूपीएससी की एग्ज़ाम दो, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जिसमें आप पास होंगे तो आईएएस, आईपीएस, आईएफआरएस, मैंने वो एग्ज़ाम भी दी है, ठीक है। उसमें पासिंग परसेंटेज कितना पता है आपको?
गेस करो, गेस करो, गेस करने का कोई पैसा नहीं है।
Two to three percent.
एक स्टूडेंट कह रहा है टू टू थ्री परसेंट, और कोई? जब मैंने एग्ज़ाम दी थी तो हम लोग आठ लाख लोग अपीयर किए थे और फाइनली जो सिलेक्ट हुए हैं उस समय फोर फिफ्टी लोग सिलेक्ट हुए हैं और मेरा नंबर थोड़ा सा बाद था, मैं करीब पाँच सौ वाली रेंज में था, उतने से रह गया। ठीक है, अब इसका परसेंटेज निकालो ज़रा, पॉइंट, पॉइंट फाइव परसेंट आ रहा है, पॉइंट फाइव परसेंट। इसलिए लोग देते नहीं है, पता है ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। और यूपीएससी एग्ज़ाम में जो है ना, गेम और ख़तरनाक है। उसमें पहले प्रीलिम एग्ज़ाम होगी, फिर मेंस होगी, फिर इंटरव्यू होगा, right? Prelim pass, mains pass, जो मेरे साथ हुआ। इंटरव्यू में आप अटक गए, मान लो कम आ गए, उस दिन क्या, उस दिन आपकी तकदीर रहती है, उसने क्या पूछा और आपने क्या बोला, ठीक है। कुछ एक घंटे का खेल रहता है तो खेल ख़त्म, इधर या उधर। अगर इंटरव्यू फेल हो गए तो अगली बार क्या करना है आपको, वापस इंटरव्यू देना है या वापस प्रीलिम देनी है, फिर से प्रीलिम, ठीक है। तो ये पूरा जैसे सांप सीढ़ी के खेल में पहले आप किसी तरह बचते बचते नाइनटीन एट तक पहुंच जाते हैं, अब नाइन्टी एट और हंड्रेड के बीच में एक वो सांप बैठा देता है वहाँ पे, वो ऐसा कुछ तो होता है ना। अगर वो आपने नाइन्टी नाइन पे कदम रखा तो वापस वो एकदम ज़ीरो पे आ जाते हैं। इसलिए लोग यूपीएससी कम देते हैं, देते बहुत आठ लाख लोग, but most of them are not very serious about it, is it right? CA में आठ लाख सीरियस लोग देते हैं, मैक्सिमम लोग सीरियस रहते ही हैं, फिर भी मुश्किल होता है। तो ये है रिस्क। रिस्क पता है तो आप डिसीजन ले सकते हैं, ठीक है। कोई आपको एक फ्लोर से कूदने बोलेगा आप कूद जाओगे शायद, कोई बोलेगा दसवें फ्लोर से कूदो, नहीं कूदोगे। वो बोलेगा एक फ्लोर से कूदेगा एक लाख देंगे, दस फ्लोर से कूदेगा दस लाख देंगे, क्या करोगे? एक से कूदोगे, दसवें से दस गुना रिवॉर्ड मिलने पे भी नहीं कूदोगे आप, एम आई राइट? तो पता है कि रिवॉर्ड लेने लायक बचेंगे ही नहीं, फिर एक में से बच जाएंगे मोस्ट प्रोबेबली, थोड़ा हाथ पैर टूटेगा बट वो दो चार दस दिनों में ठीक हो जाएगा।
रिवर्स ऑफर, उसको ऑफर देती है।
मतलब उसको ऑफर दे देने का, ऑफर देने के लिए पैसे भी चाहिए ना। तो risk can be measured by assigning probabilities, risk is measured by standard deviation और वेरिएंस। तो अब आपका सारा खेल जो अगला एक दो दिन जो है ना, ये प्रोबेबिलिटी, स्टैंडर्ड डिविएशन, वेरिएंस, ये सब कैलकुलेट करने में जाएगा, क्योंकि आगे के सौ क्वेश्चन में आपको बार-बार ये निकालना ही है, इसलिए उसकी प्रैक्टिस ज़रूरी है। एग्जाम में बच्चे छोटे-छोटी गलती करके आते हैं और पूरा छः महीना बर्बाद कर देते हैं। स्टैंडर्ड डिविएशन के फॉर्मूले में स्क्वायर रूट लिखना भूल जाता है, एन से डिवाइड करना भूल जाता है, तो छोटी-छोटी गलतियां उसको हम अवॉइड करेंगे, इसलिए प्रैक्टिस करेंगे। तो standard deviation is a measure of risk in portfolio management और variance is a measure of risk. अब यहाँ पर आपको गोल्डन रूल नंबर टू को अंडरलाइन करना है, जो कहीं आपकी बुक में लिखा होगा। बिटवीन टू ऑप्शंस, अगर आपके पास दो ऑप्शन है और दोनों ऑप्शन में सब कुछ इक्वल है, सिर्फ उनका रिस्क डिफरेंट है, सिर्फ उनका रिस्क डिफरेंट है, तो हम किसे सिलेक्ट करेंगे? The option with lower risk will be selected. हमें इमोशनल नहीं होना इस चैप्टर में, हमें नहीं बोलना ये कंपनी अदानी की है इसमें इन्वेस्ट करेंगे, चाहे कुछ हो जाए। ये बच्चा अदानी में इन्वेस्ट करता है, एक बैठा हुआ है यहाँ पे, अभी नहीं करते हो, बंद कर दिया, कितना नुकसान हुआ, नुकसान के पहले निकल लिए। <laughs> तो इमोशनल नहीं होना, आपको रिस्क और रिटर्न देखना, रिटर्न इक्वल है तो लोअर रिस्क को सिलेक्ट करना है, right. Next is measurement of risk. In order to analyse the risk one should be able to measure the risk. And how to measure the risk समझना, उसके लिए हम क्या करते हैं, हम ये देखते हैं कि सपोज ये मेरा मीन या एवरेज रिटर्न है, तो डेटा मीन से कितना डेविएट होता है, जितना ज़्यादा डेविएट होगा तो रिस्क उतना ज़्यादा रहेगा। जैसे फॉर एग्जांपल देखना, दो डायग्राम मैंने ड्रॉ किया है, एक में मीन से बहुत कम डेटा डेविएट हो रहा है, यहाँ पे देख रहे हो क्या, मीन के आसपास ही है, मीन के आसपास ही है, और एक में मीन से डेटा डेविएट हो रहा है, तो ये इसमें रिस्क हाई है, इसमें रिस्क लो है। डेविएट तो हो रहा है लेकिन जहाँ पे एवरेज से बहुत ज़्यादा डिफरेंट आ रहा है, डिफरेंट रिजल्ट आ सकता है, तो वहाँ रिस्क ज़्यादा है, वहाँ पे रिस्क ज़्यादा है। जैसे फॉर एग्जांपल माइनस टेन है, ट्वेंटी है, फिफ्टी है, इसका टोटल करना ज़रा, साठ और एवरेज निकालना बीस। एक दूसरा लेते हैं नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, टोटल करना सिक्सटी, सिक्सटी, एवरेज निकालना बीस। दोनों का एवरेज सेम है, लेकिन क्या दोनों का रिस्क इक्वल है? दोनों का रिस्क इक्वल है? नहीं। किसका रिस्क ज़्यादा है? पहले वाले का। तो पहले वाले में देखो ये बीस है, किसी दिन तकदीर खराब रही तो माइनस टेन पे चला गया, किसी दिन तकदीर अच्छी रही तो पचास पे चला गया, तो वेरिएशन बहुत है, ठीक है। जबकि यहाँ पर आसपास ही है, एवरेज के आसपास ही है। ये तो क्वेश्चन आपको दूर से देखकर समझ में आ गया, लेकिन हर बार डेटा आपको इतना आसानी से प्लेट पे नहीं सजा के दिया रहेगा। तो उस केस में हमें क्या करना है, हमें स्टैंडर्ड डिविएशन कैलकुलेट करना है। तो स्टैंडर्ड डिविएशन से आपको पता चलेगा कि डेटा अपने मीन से, एवरेज से, मीन यानी एवरेज से कितना डेविएट करता है। On an average, on an average data कितना मीन से डेविएट कर रहा है, या वेरिएंस निकाल सकते हैं। इसके बारे में आपको बाद में बताऊंगा दोनों के। Variance means square of standard deviation, standard deviation is square root of variance. तो यूजुअली हम स्टैंडर्ड डेविएशन फॉलो करते हैं इस चैप्टर में, क्योंकि स्टैंडर्ड डेविएशन और डेटा का जो आ, क्या बोलते हैं यूनिट रहता है वो सेम रहता है। Unit of the data and unit of the standard deviation is same, तो कंपैरिजन इजी होता है। स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब है कि ऑन एन एवरेज डेटा अपने एवरेज से कितना दूर है। जितना एवरेज से आप दूर रहोगे उतना रिस्क ज़्यादा है, मतलब डेविएशन के चांस उतना ज़्यादा है। समझ में आ रहा है? तो अब आप पूछेंगे सर स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकालते हैं, तो उसके लिए दो फॉर्मूले हैं वहाँ पे। एक फॉर्मूला है जब आपको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन दिया हुआ रहेगा, और एक फॉर्मूला जब आपको प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन दी हुई रहेगी। ठीक है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना। अगर क्वेश्चन में ऐसा दिया हुआ है पिछले तीन सालों में एक कंपनी ने इतने रिटर्न दिए हैं, कुछ भी मैं ऐसे नंबर लिखता हूं जस्ट टू एक्सप्लेन। एक कंपनी ने पिछले तीन साल में दस, बीस, तीस परसेंट रिटर्न जनरेट किया है, तो इसका स्टैंडर्ड डिविएशन निकालो। अगर आपको ईयर दिया हुआ है यानी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, तो उस केस में क्या करना है, पहले तो आपको इसका सिंपल एवरेज निकालना है।
ये हो गया सिंपल एवरेज। रिटर्न को हम एक बार आर लिख देते हैं और सिंपल एवरेज या एवरेज रिटर्न को आर बार, आर बार मतलब एवरेज रिटर्न। ये जो सिंबल है इसका मतलब एवरेज, समझ में आया? पूरे चैप्टर में आपको ऐसा सिंबल दिखेगा तो एवरेज है वो। अब मैं इसका क्या करूंगा, फॉर्मूला देखना। फॉर्मूला कहता है standard deviation equal to square root of summation x minus x bar square upon n. तो अब फॉर्मूला को कैसे यूज करना है जरा हम समझते हैं, बहुत इजी है। अरे क्या हो गया, फॉर्मूला कहता है कि आप x माइनस एक्स बार लो, फिर उसका स्क्वायर कर दो, ठीक है। तो पहले मैं x माइनस एक्स बार करूंगा। मेरा पर्पस क्या है, मीन से कितना डेटा डेविएट हो रहा है। तो मैं x माइनस एक्स बार करता हूँ, ten minus twenty minus ten, twenty minus twenty, zero, thirty minus twenty. तो आप बोलेंगे सर इसी का टोटल कर लो ना, स्क्वायर करने की क्या ज़रूरत है। अगर मैं इसका टोटल करूंगा तो ज़ीरो आ गया। ज़ीरो देखकर ऐसा लग रहा है मानो कोई डेविएशन ही नहीं है, क्योंकि आपने ही तो कहा था sir difference between actual data and mean लेना है डिस समझने के लिए। लेकिन अगर मैं वो करता हूँ और टोटल ले रहा हूँ तो ज़ीरो आ जाता है, क्योंकि जितना पॉजिटिव आएगा उतना ही नेगेटिव आएगा। तो फॉर्मूला बनाने वाले ने क्या किया, बोला एक काम करो, इसका पहले स्क्वायर करो, उससे क्या होगा, positive and negative deviation will not cancel out each other, ठीक है, क्योंकि डेविएशन तो दोनों साइड में, हमें दोनों ही कंसिडर करना है। तो मैं माइनस टेन का स्क्वायर लिया, हंड्रेड, जीरो, हंड्रेड। इसका क्या फ़ायदा हुआ कि जो डेविएशन नेगेटिव है वो भी कंसिडर हो गया, जो डेविएशन पॉजिटिव है वो भी कंसिडर हो गया, टोटल टू हंड्रेड। अभी आंसर कंप्लीट नहीं हुआ है, इज इट राइट? तो पहले तो आपको एक टेबल ड्रॉ करके x minus x bar square निकाल लेना है, हो गया। अब यहाँ पर आपको दो चीज़ें मैं बताऊंगा। अगर आपको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस दिए हुए हैं तो variance is equal to summation x minus x bar square upon n. 200 divide by 3, जरा देखना कितना आ रहा है, 66.67% आएगा। लेकिन ये आपने स्क्वायर कर रखा है यहाँ पे, तो ये आंसर स्क्वायर में आएगा।
66.61% को हम बोलेंगे वेरिएंस। बट अब आप देखो वेरिएंस और डेटा को कंपेयर करना थोड़ा डिफिकल्ट है। डेटा में 10, 20, 30 है और यहाँ पर ये 66.67 है, तो थोड़ा कंपेयर करना डिफिकल्ट है। तो फॉर्मूले वाले ने क्या किया, उसको उसने कहा एक काम करो, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालो। हमें ये जो आपने स्क्वायर किया है उसका इफेक्ट हटाना है। स्क्वायर करने से ये जो डेटा है और ये जो आपने निकाला है ये कंपेरेबल नहीं है। तो स्क्वायर का इफेक्ट हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर का इफेक्ट हटाने के लिए स्क्वायर रूट करना पड़ेगा।
Point one
तो 200 डिवाइड बाई 3, 66.67, एक स्क्वायर रूट प्रेस कर देना, 8.16%, 8.16% हो गया।
eight point one one six.
ठीक है, अब आप बोल सकते हैं कि डेटा अपने मीन से ऑन एन एवरेज 8.16% डेविएट करता है। On an average, on an average data अपने मीन से 8.16% डेविएट करता है, दैट इज स्टैंडर्ड डेविएशन। तो ये थोड़ा कंपेरेबल है। अब यहाँ पर हमने परसेंटेज लिखा, परसेंटेज स्क्वायर नहीं लिखा है। अब डेटा और स्टैंडर्ड डेविएशन सेम यूनिट में है, ठीक है, तो आप इसको कॉपी कर लेंगे, नोटबुक में कॉपी करना और एक हेडिंग लिख देना calculate standard deviation, just for understanding. अभी ये क्वेश्चन थोड़ी देर में आपको प्रॉपरली एग्जाम में भी जो आया है उसको भी हम करवा देंगे। पूरा कॉपी कर लो आखिरी तक, स्पीड से कॉपी करना। हो गया?
एक दूसरा फॉर्मूला भी है, ये पास डेटा के बेसिस पे आप निकालते हो जब आपके पास हिस्ट्री है प्रोडक्ट इन्वेस्टमेंट की, ठीक है, उस सिक्योरिटी का आपके पास इतिहास है कि पिछले पाँच साल, आठ साल, दस साल में आपने ये रिटर्न कमाया है, उसके बेसिस पे हमने स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला है। लेकिन कई बार हम पास डेटा यूज़ नहीं करके प्रोबेबिलिटी यूज़ करेंगे, तो उसके लिए फॉर्मूला है, सेम फॉर्मूला है बट यहाँ पर प्रोबेबिलिटी का यूज़ हुआ है। आपने लिख लिया या वापस लिखना है? लिख लिया, ठीक है। तो standard deviation when probability distribution is given is summations p into x minus x bar square, उसका स्क्वायर रूट लेना। सर ये p क्या है यहाँ पे? P stands for probability, P stands for probability. दोनों में डिफरेंस समझो, ये पास डेटा आपके पास है तो ऐसे कर लेना, आपके पास अगर प्रोबेबिलिटी ऑफ रिटर्न दिया हुआ है तो इसको यूज़ कर लेना। फॉर्मूला आपकी बुक में है। अब एक रफली एक कैलकुलेशन करेंगे स्टैंडर्ड डेविएशन का, समझने की कोशिश करेंगे कैसे इस फॉर्मूले को आपको यूज़ करना है, ठीक है। सपोज आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है रिटर्न, मान लो आपको ऐसे दिया हुआ दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, और फिर आपको उसकी प्रोबेबिलिटी दी हुई है। बोलिए कितना लिखें? पॉइंट फाइव लिख दें, पॉइंट थ्री, पॉइंट टू, क्योंकि प्रोबेबिलिटी का टोटल वन आना चाहिए। ऐसे केस में पहले आपको क्या करना है, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है। एक्सपेक्टेड रिटर्न कैसे निकालेंगे? जैसा कि अभी हमने देखा ना, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन दिया है तो मल्टीप्लाई करेंगे five six six, five six six कितना हुआ सेवनटीन। ये आपका हो गया average return, expected return, average return x bar. अब मैं क्या करूंगा, ये फॉर्मूले को यूज करने के लिए पहले आपको ये कैलकुलेशन करना होगा, P into x minus x bar square. ये जो रिटर्न वाला कॉलम है it is x, और ये जो सेवनटीन आपने निकाला that is x बार, और ये प्रोबेबिलिटी कॉलम is P. तो P into x minus x bar square कैसे कैलकुलेट करेंगे जरा बताइए।
अपने कैलकुलेटर को उठाओ, पहले ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, ठीक है। ब्रैकेट में x minus x bar square है, तो 10 माइनस 17 स्क्वायर करने के लिए इंटू इक्वल टू करेंगे, 49 आया, into point five equal to memory plus भी कर देना, तो ये कुछ 24.5 दिख रहा होगा। उसके बाद फिर से एक बार 20 minus 17 into equal to into point three equal to 2.7, memory plus कर दीजिए, मेमोरी प्लस। फिर से एक बार 30 minus 17 into equal to into point two equal to 33.8 आ रहा है, memory plus memory recall 61 आ गया। अगर आपसे कोई पूछे कि वेरिएंस कितना है तो 61% स्क्वायर, और कोई आपसे पूछे स्टैंडर्ड डिविएशन कितना है तो अंडर रूट 61 लेंगे, आपको स्क्वायर रूट लेना है
Seven point eight one.
7.81। अब एक मिनट सुनना, गलती यहाँ पे स्टूडेंट क्या करता है, वो 61 को भी 3 से डिवाइड कर देता है। करना है क्योंकि आपने प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया, अगर आप प्रोबेबिलिटी का टोटल करोगे तो ऑलरेडी ये 1 है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि यहाँ पर आपको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड नहीं करना है, क्योंकि हम प्रोबेबिलिटी लिख रहे हैं और प्रोबेबिलिटी का टोटल ऑलरेडी 1 है। ये मैंने देखा स्टूडेंट ये गलती करते हुए। प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन में आपको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड नहीं करना है, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन में जहां पर आप नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन यूज करके सॉल्व कर रहे हैं तो वहां पर आपको एन से डिवाइड करना है। ओके, चलिए आज का पहला क्वेश्चन करते हैं। एक क्वेश्चन नंबर 3 पे आ जाओ पहले। क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 3 हमने दो फॉर्मूले देखे हैं ना, एक फॉर्मूला देखा जिसमें पास डेटा है, एक फॉर्मूला देखा जिसमें प्रोबेबिलिटी है। तो आप क्वेश्चन नंबर 3 पे जब आप आएंगे, मैं आपको बहुत सारे प्रैक्टिस कराऊंगा, आप थोड़ा इरिटेट हो सकते हैं, but I can't help it, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं उनको बहुत प्रैक्टिस लगती है। कुछ लोग बहुत तेज होते हैं तो उनको लगता है कि बहुत ज़्यादा रिपीटेशन हो रहा है, तो वैसे बच्चे स्किप कर सकते हैं। Calculate expected risk and return from the following information about a stock. तो क्या पूछ रहा है, रिस्क निकालना है, रिटर्न निकालना है। रिस्क मतलब स्टैंडर्ड डिविएशन, और उन्होंने दे रखा है price at the end of the year कितना है, डिविडेंड पर शेयर कितना दिया कंपनी ने, चार साल का डेटा है। तो पहले आप समझो कि आपको रिटर्न निकालना है और जब भी वो रिटर्न निकालने बोल रहा है उसको परसेंटेज में निकालना है। रुपीस में रिटर्न निकाल के कोई फायदा नहीं है। अगर आप एमआरएफ का शेयर खरीदते हैं, ठीक है, मान लो एक लाख दस हज़ार रुपये में, और आपको हज़ार रुपये डिविडेंड मिला, तो क्या नाचोगे? कितना आया? हज़ार डिवाइड बाई वन लाख टेन थाउजेंड, कहाँ नाइन पॉइंट भैया, पॉइंट नाइन, हाँ पॉइंट नाइन, पॉइंट नाइन परसेंट। लेकिन वही तुमने आईटीसी का एक शेयर खरीदा सपोज चार सौ पचास में, और उसने तुम्हें पैंतालीस रुपये डिविडेंड दिया, तो टेन परसेंट। कहाँ नाचोगे? आईटीसी में नाचोगे या एमआरएफ में नाचोगे? एमआरएफ हज़ार दे रहा भाई, हज़ार, उसके लिए एक लाख दस हज़ार भी तो लगाया है मैंने, और यहाँ पे साढ़े चार सौ में पैंतालीस मिल रहा है। इसलिए रिटर्न जब बोल रहा है तो परसेंटेज में निकालना है, ठीक है। एब्सोल्यूट रुपीस का कोई महत्व नहीं है, परसेंटेज में आप क्या कमा रहे हो वो इंपॉर्टेंस रखता है। तो हमने अभी आज आपको एक फॉर्मूला बताया था रिटर्न निकालने के लिए, D one plus P one minus P zero upon P. अब डेटा देखकर आपको डिसाइड करना है कि रिटर्न परसेंटेज कैसे निकलेगा। तो यहाँ पर आपको प्राइस दिया हुआ है, डिविडेंड दिया हुआ है। तो पहले इंडिविजुअल ईयर का हम रिटर्न निकालेंगे। फर्स्ट ईयर का नहीं निकाल सकते क्योंकि उसका पी जीरो मिसिंग है, तो हमारा कैलकुलेशन एक्चुअली लास्ट के तीन साल का ही हो पाएगा। यहाँ पर ये पी वन है, इसका पी जीरो पाँच सौ होगा, ये पी वन है, इसका पी जीरो छः सौ होगा, ये पी वन है, इसका पी जीरो पिछले साल का चार सौ होगा। उसमें कई बार आपका रिटर्न पॉजिटिव भी आ सकता है, नेगेटिव भी आ सकता है, ठीक है। तो लिखिए, नोटबुक में लिखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, पेज नंबर लिख देना, और आपके क्वेश्चन बुक में भी आप अपनी नोटबुक का नंबर और नोटबुक का पेज नंबर रेफरेंस लिख दो। ये जो क्वेश्चन है ये प्रॉब्लम फॉर दी बिगिनर है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आने के चांस नहीं है, लेकिन ये आपको अगले कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चंस में मदद करेगा ये नॉलेज। हेडिंग लिखना, calculation of expected risk and return, calculation of expected risk and return.
बहुत इजी है ये चैप्टर, बहुत इजी है। आपका चैप्टर कब ख़त्म हो जाएगा पता ही नहीं चलेगा। Year return D one plus P one minus P zero upon P zero, और लास्ट कॉलम में हम डेविएशन निकालेंगे R minus R bar square. तो लास्ट कॉलम का यूज होगा वेरिएंस एंड स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने के लिए। तो स्टार्ट करें। पहला साल में मैंने, आप देखोगे तो डैश डैश लिखा हुआ है, क्योंकि पहले साल का आप रिटर्न नहीं निकाल पाओगे, उसका बिगिनिंग प्राइस आपके पास अवेलेबल नहीं है। सेकेंड ईयर का निकाल पाएंगे। क्वेश्चन सामने रखना। सेकेंड ईयर में डिविडेंड तीस रुपया मिल रहा है आपको, दिख रहा है कि लास्ट कॉलम में तीस रुपया, और उसका क्लोजिंग प्राइस छः सौ है, ओपनिंग प्राइस पाँच सौ है, डिवाइड बाई ओपनिंग प्राइस पाँच सौ, तो ट्वेंटी सिक्स। पहले इस कॉलम को कंप्लीट करेंगे। कोई मुझे थर्ड ईयर का बताओ जरा, थर्ड ईयर का रिटर्न कितना आ रहा है? चालीस प्लस चार सौ माइनस छः सौ डिवाइड बाई छः सौ, नेगेटिव twenty six point six seven आ रहा है। जानबूझकर मैंने ऐसा क्वेश्चन दिया कि आपको नेगेटिव रिटर्न आए। फिर उसके बाद लिखना चालीस प्लस सात सौ माइनस चार सौ डिवाइड बाई चार सौ, कितना आया?
Eighty five.
एटी फाइव परसेंट आ रहा है। काफ़ी रिस्की स्टॉक है, कभी सीधा एटी फाइव पे चला जाता है, कभी twenty six point sixty seven negative हो जाता है। यहाँ तक आ गया आपका।
Yes.
अब आपको क्या करना है, इसका टोटल करना है, इन तीनों का टोटल करना है। एटी फोर पॉइंट थ्री थ्री आ रहा है, उसको तीन से डिवाइड करना है, Twenty eight point eleven percent आपका एवरेज आ गया।
Twenty eight point eleven.
चार से मत डिवाइड कर देना, जब तुमने नंबर ही तीन यूज़ किए हैं तो तीन से डिवाइड करना है। अब आपको लास्ट कॉलम कैसे निकालना जरा समझो। ये twenty six minus twenty eight point eleven, ये डिविएशन आ गया, इसका स्क्वायर लेना है। लिख दीजिए कितना आ रहा है,
Four point four five zero.
Four point four five. अब ये सेकंड वाला समझो, इसमें स्टूडेंट गलती करता है, minus twenty six point six seven minus twenty eight point eleven, दोनों ही माइनस है, इसको स्क्वायर करनी है। तो अगर दोनों ही नंबर नेगेटिव हो तो ऐड कर दीजिए आप उसको, है कि नहीं, फिर स्क्वायर करना।
Three thousand point eighty five, three thousand four hundred eighty five.
Yes.
और एक ट्राई करना, eighty five minus twenty eight point eleven square, three two three six point four seven.
Twenty three two three six
Seven. Yes.
अब इन तीनों को ऐड कर दो, इन तीनों को ऐड करना,
six two four one point
six two four one point double seven, six two four one point double seven आ गया, बोलिए ना हाँ।
Yes.
yes sir.
तो ये जो टोटल आया ये अभी फाइनल आंसर नहीं है, क्योंकि आपको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन दिया हुआ है, तो आपको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने के लिए पहले इसको तीन से डिवाइड करना है और उसके बाद उसका स्क्वायर रूट लेना है, क्योंकि आपने स्क्वायर कर रखा है अभी उसको। तो नीचे लिखना है standard deviation equal to, standard deviation equal to, पहले लिखेंगे फॉर्मूला। सर ये क्या है, ये जो आपने यहाँ पर बना रखा है इसकी सिंबल है स्टैंडर्ड डेविएशन की, ठीक है, ऐसे करके आपको लिखना है, और इसको हम बोलते हैं सिग्मा। इसका नाम क्या है? तो इस सिंबल का नाम है sigma. Sigma equal to under root summation x minus x bar square upon n equal to under root six two four one point seven seven divide by three. अब बाकी काम आप करेंगे, पहले six two four one point seven seven divide by three करना
Two zero eight zero point five
और उसके बाद स्क्वायर रूट ले लेना, तो फाइनल आंसर इज 45.61%, 45.61%, यानी data is deviating from the mean on an average by 45.61%।
forty five point six one. Forty five point
अगर आपको किसी और स्टॉक के साथ कंपेयर करना है और दोनों का रिटर्न सेम आ रहा है, तो जिसका स्टैंडर्ड डेविएशन कम होगा उसमें रिस्क कम है।
Yes.
एक और प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, जिनको प्रैक्टिस नहीं करनी है वो स्किप करें, आगे बढ़ें। क्वेश्चन नंबर टू जो है सिमिलर प्रॉब्लम है, एक रेफरेंस बुक से मैंने लिया था। A limited has the following dividend per share and the market price per share. Same question है, सिर्फ इस बार नंबर ऑफ ईयर्स थोड़े ज़्यादा दे रखे हैं। For the period 2002 to 2007, calculate the standard deviation of the return. Calculate the standard deviation of the return. Standard deviation भी अगर पूछा तो तुमको रिटर्न तो निकालना ही पड़ेगा, एवरेज रिटर्न तो निकालना ही पड़ेगा। एवरेज रिटर्न निकाले बिना तुम स्टैंडर्ड डेविएशन भी नहीं निकाल पाओगे। Format on the screen, same format मैंने ड्रॉ किया है।
Calculation of expected return and risk, same format, question same है, एक एक लाइन छोड़कर लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगली बार से क्या करना, हर लाइन के बाद एक लाइन ब्लैंक रखना। कभी-कभी ना कुछ कैलकुलेशन लिखने पड़ेंगे आपको, तो आप आराम से लिख पाओगे। कुछ गलती हो गई तो आप उसको सुधार पाओगे, ओवर राइटिंग नहीं करेंगे। एक एक लाइन छोड़कर ईयर लिखना है। और सर आपने 2002 नहीं लिखा, सर गलती कर रहे हैं, फीस रिफंड कीजिए। तो 2002 में क्यों नहीं लिख रहा मैंने? क्योंकि आपको उसका ओपनिंग प्राइस नहीं है, उसका ओपनिंग प्राइस नहीं है, तो 2003 से स्टार्ट करेंगे। अगर उसका ओपनिंग प्राइस ऊपर वाली पैराग्राफ में दिया रहता ना, कई बार क्या करते स्टूडेंट रट के जाते हैं और क्वेश्चन की पहली पैराग्राफ में लिख देता है price at the beginning of 2002 was so and so, तो नहीं दिया इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। अब आपको कैलकुलेटर उठाना है और मैं जो आंसर लिखूंगा उसके साथ आपको चेक करना है। हो सकता है कि मेरा आंसर गलत हो, इसलिए रट्टा नहीं मारना है, कॉपी नहीं करनी है। 2003 में आपका डिविडेंड है 1.53, सॉरी 1.53, शेयर प्राइस 20.75 है, ऐड करो, माइनस पिछले साल का शेयर प्राइस 31.25 डिवाइड बाय 31.25
Seven.
माइनस 28.7 आ रहा है।
Yes.
वेरी गुड। फिर से 2004 देखना, क्वेश्चन सामने, 1.53 प्लस 30.88 माइनस 20.75 डिवाइड बाय 20.75 into 100, 56.19%। Is it 56.19%? Okay, next 2005 देखना, 2 plus 67 minus 30.88 divide by 30.88 into 100, काफ़ी हाई आएगा, 123.45% आ रहा है, 123.45%। ओके, 2006 वापस क्वेश्चन सामने, 2 plus 100 minus 67 divide by 67 into 100,
Fifty-two point two.
52.24%। Okay, last year 3 plus 154 minus 100 divide by 100, 57%। Total करेंगे, पहला नंबर नेगेटिव है, ध्यान रखना। टोटल करेंगे
Two sixty point one.
260.18%, 260.18%। एवरेज करना, divide by 5, divide by 5,
Five. Fifty two point zero three.
52.036%। ये हो गया सिंपल एवरेज। सिंपल एवरेज लेते हैं क्योंकि अगर लास्ट के 5-6 साल का डेटा दिया है, क्योंकि इन्वेस्टर कभी भी आ सकता है, कभी भी जा सकता है। Is it right? हम सिंपल एवरेज क्यों ले रहे हैं? इन्वेस्टर कभी भी आ सकता है मार्केट में और कभी भी जा सकता है। अब आपको क्या करना है, next column R minus R bar square है। पहला नंबर जरा ध्यान से करना क्योंकि नेगेटिव है, minus twenty eight point seven minus fifty two point zero three six और इसका स्क्वायर करना है। तो जब दोनों नंबर नेगेटिव है तो पहले ऐड करना फिर इसको स्क्वायर करना। यहाँ पर स्टूडेंट गलती करता है, तो कितना आ रहा है देखना जरा,
Six five one eight point three zero.
6518 के आसपास आ रहा है क्या? ठीक है, एक रुपए का प्लस माइनस ठीक है, प्लस माइनस वन की रेंज में है तो ठीक है। सेकेंड वाला अपने से ट्राई करना, 56.19 Minus 52.036 square, ये हो गया 17.27।
Seventeen point two.
थोड़ा डिफरेंस आएगा, हो सकता है कि मैंने इसको राउंड ऑफ करके सॉल्व किया हो। नेक्स्ट बोलना, थर्ड ईयर का बोलना,
Five thousand one hundred.
5100, वेरी गुड, 5100। फिर से एक बार नेक्स्ट ईयर का बोलना,
Point zero four.
0.042 आ रहा है, 0.042 आ रहा है, 0.042। चेक करना, पहले अपने से करना फिर चेक करना। उसके बाद 24.66 या उसके आसपास आ रहा है,
Twenty four point six four.
24.64, 66, सब ठीक है। एक और नहीं, एक और नहीं, हो गया ना 5। टोटल करना अभी, टोटल करना, यहाँ से यहाँ तक का टोटल करना,
Double one double six zero.
Double one double six zero,
Point five two.
Point के बाद जो भी आया सब बढ़िया है। Double one six six zero plus minus one की रेंज में है, ठीक है। अब यहाँ पर स्टूडेंट क्या करेगा, कई बार यह रुक जाता है, वो ये रुकना नहीं है, इसका स्क्वायर रूट भी नहीं लेना है आपको, पहले इसको 5 से डिवाइड करना है तो एवरेज आएगा, फिर उसका स्क्वायर रूट करना है तो सेम यूनिट में आएगा। लॉजिक समझ में आएगा तो आप फॉर्मूला खुद ही डेवलप कर लोगे। तो नीचे लिखना standard deviation equal to under root, जो भी आपका लास्ट कॉलम का टोटल है ना वो लिखो, divide by 5, under root total of the last column divide by 5।
Two three three two point one.
Final answer square root लेने के बाद बताना।
Forty eight point two nine.
48.29% आ रहा है,
Yes.
48.29%। तो ये दो क्वेश्चन जो मैंने करवाए इसमें नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस दिया हुआ है, पास्ट डेटा दिया हुआ है। ओके, यानी आप कंपनी का पुराना डेटा निकाल रहे हैं 5 साल का, और उसके बेसिस पे आप देख रहे हैं कि इसमें एवरेज रिटर्न कितना आया, इसमें स्टैंडर्ड डिविएशन कितना है। तो अभी हम एक पहले ब्रेक लेंगे, 5-7 मिनट आप दिमाग को आराम दो, उसके बाद आगे प्रोबेबिलिटी वाले क्वेश्चंस लिए जाएंगे। तो 5 टू 10 मिनट्स का ब्रेक है। जिनको ब्रेक नहीं लेना है क्वेश्चन नंबर 1 ट्राई कर सकते हैं, 4 ट्राई कर सकते हैं, 5 ट्राई कर सकते हैं। बुक मिली ना? दिखाओ, वो हमारे पास एक एक्स्ट्रा बुक की प्रिंट आउट है। ठीक है, आप क्या करना, उसको स्पाइरल करवा लेना या स्टेपल करवा लेना।
Yes, कर आठ वाजेपर्यंत असतं ना? आठ वाजेपर्यंत चालतं का?
इसे ठीक कर दिया क्या? Okay, please come to, please come to question number 1. Please come to question number 1. Read question number 1. जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे थोड़ी डिफ़िकल्टी लेवल बढ़ेगी, ठीक है। अभी आपको लग रहा होगा ये तो बहुत इजी है, वैसे इजी ही है, बट क्वेश्चन में थोड़े वेरिएबिलिटी और बढ़ेगी, डेटा और आएगा, कॉम्प्लिकेशंस बढ़ सकते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, shares of A limited has the following associates return with probability, compute the standard deviation. ये क्वेश्चन जो है आप इसको बुक में सॉल्व करो, ठीक है। आप देखेंगे ना बुक में फॉर्मेट बना हुआ है, तो पहले क्या करो, आपकी बुक में दो कॉलम मैंने दिए हैं एक्स्ट्रा, ये जो तीसरा कॉलम उसके ऊपर लिख दो एक्सपेक्टेड रिटर्न, तीसरा कॉलम के ऊपर लिख दो एक्सपेक्टेड रिटर्न, और जो चौथा कॉलम है वहाँ पे आप लिख दो R minus R bar square into probability. इसलिए मैंने दो कॉलम दिए हैं। थर्ड कॉलम का टोटल जो है वो आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न देगा, और फोर्थ कॉलम का जो टोटल है उससे आप स्टैंडर्ड डिविएशन निकाल पाओगे। इस बार देखना प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ है, तो पहले आपको क्या करना है, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन वाले प्रॉब्लम में एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है। उसके लिए रिटर्न इनटू प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई करेंगे और उसको ऐड भी करना है तो आप मेमोरी प्लस फंक्शन यूज़ कर लेना। माइनस वन आ रहा है, फिर से माइनस वन आ रहा है, उसके बाद टू, थ्री पॉइंट सेवन फाइव, फोर आप कर रहे हैं ना, three point seven five, one point fifty, total किसने निकाल लिया है, 13%। तो ये आपका आर बार एवरेज रिटर्न हो गया, ये इसको हम बोलेंगे एवरेज रिटर्न, ठीक है। तो यहाँ पे लिखना R bar equal to 13%। अभी लास्ट कॉलम कैसे निकालना है, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। लास्ट कॉलम आपने ये माइनस ट्वेंटी किया है, माइनस ट्वेंटी माइनस थर्टीन, अरे कल माइनस ट्वेंटी कैलकुलेटर पे टाइप करना है, minus thirteen square into point zero five. तो जब दोनों नंबर माइनस है तो क्या करेंगे, प्लस कर देंगे। तो ट्वेंटी प्लस थर्टीन करो, स्क्वायर करो, इंटू पॉइंट जीरो फाइव करो, कितना आ रहा है, fifty four point forty five आ रहा है।
Fifty four point
लास्ट कॉलम में लिखना है, एक बार और मैं बताता हूँ, minus ten minus thirteen square into point one zero, minus ten minus thirteen यानी माइनस ट्वेंटी थ्री हो गया, into equal to into point ten into point ten, बताइए जी।
Fifty
हाँ जी, फिफ्टी टू पॉइंट नाइन आ रहा है।
yes.
अब बाकी इजी है, कैलकुलेटर उठाओ, ten minus thirteen square into point two,
One point eight.
one point eight
one point eight, fifteen minus thirteen square into point two five
one.
is one, memory plus twenty minus thirteen square into point two,
Nine point eight.
nine point eight, memory plus twenty five minus thirteen square into point one five,
Twenty one point six.
twenty one point six, thirty minus thirteen square into point zero five, fourteen point four five.
Fourteen point four.
Memory recall, अगर आप मेमोरी यूज़ कर रहे हैं, अदरवाइज टोटल करना होगा। One fifty six, very good, amazing. अब एक मिनट ज़रा ध्यान देंगे, ये जो वन फिफ्टी सिक्स है, दिस इज सिग्मा स्क्वायर, इसको हम बोलते हैं सिग्मा स्क्वायर, यानी इसको बोलेंगे वेरायंस। इसका एक नाम है, क्या नाम है इसका, यहाँ ब्रैकेट में लिखो नीचे वेरायंस। तो चार कॉलम कंप्लीट हो गए। अब स्टूडेंट को क्या करना है, वन फिफ्टी सिक्स को डिवाइड करना है क्या, या डायरेक्टली स्क्वायर रूट लेना है?
Zero.
डायरेक्टली स्क्वायर रूट, क्योंकि आपने प्रोबेबिलिटी यूज़ किया है ना, तो प्रोबेबिलिटी का टोटल ऑलरेडी वन है, तो वन से डिवाइड करेंगे तो वन ही आएगा, उतना ही आएगा। इसलिए हम क्या करते हैं, नीचे आपको जो एक छोटा सा बॉक्स दिया गया लिखने के लिए, वहाँ पे लिखो standard deviation equal to under root summation P into x minus x bar square.
ये जो नंबर आपने कैलकुलेट किया ये summation P into X minus X bar square है, उसका स्क्वायर रूट लेना बाकी है। अब स्क्वायर रूट लेने के बाद आपका आंसर कितना, 12.49%।
Twelve point four nine four nine percent.
ये स्टैंडर्ड डेविएशन है और 156 वेरिएंस है, 156 is variance, 12.49 is standard deviation. Standard deviation ज़्यादा काम का है क्योंकि जो डेटा है उसको स्टैंडर्ड डिविएशन से कंपेयर करना इजी है। दोनों की यूनिट सेम है, दोनों की यूनिट सेम है। स्टैंडर्ड डिविएशन के आगे भी और मैथमेटिकल यूज होते हैं। आ गया, तो हमने दोनों फॉर्मूले देख लिया। अब एक थोड़ा इसका एडवांस वर्जन लेते हैं। इस क्वेश्चन में रिटर्न आपको डायरेक्टली हाथ में थमाया गया था। अब क्वेश्चन एग्जाम में जो आता है उसमें रिटर्न निकालना पड़ता है पहले, उसके बाद स्टैंडर्ड डिविएशन। क्वेश्चन नंबर 4 पहले मैं आपकी बुक से पढ़ना चाहता हूँ। From the following data calculate expected return and standard deviation of shares of A limited. दो चीज निकालनी है, एक्सपेक्टेड रिटर्न और स्टैंडर्ड डिविएशन। अब ऊपर में यहाँ पे लिखा हुआ करंट मार्केट प्राइस इज 261.25, तो P0 is equal to 261.25। और यहाँ से आगे के ईयर के लिए चार रास्ते खुलते हैं। अब आप समझना, ये जो भी आपको दिया हुआ है, अ, प्रोबेबिलिटी और प्राइस वो अगले साल का है। आज 261.25 है, नेक्स्ट ईयर 305.50 भी हो सकता है, उसकी प्रोबेबिलिटी 0.25 है। नेक्स्ट ईयर का प्राइस 285.50 भी हो सकता है, उसकी भी प्रोबेबिलिटी 0.25 है। और अगर स्टेबल इकोनॉमिक कंडीशन रही तो प्राइस सेम रहेगा 0.25। और अगर आपकी इकोनॉमी डिक्लाइन हो गई, इकोनॉमिक कंडीशन खराब हो गया तो 0.25। तो ये सब जो भी नंबर है ये P1 है, ठीक है। और उसके अलावा आपको डिविडेंड भी मिलेगा, उसके अलावा आपको डिविडेंड भी मिलेगा, जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है डिविडेंड भी मिलेगा। तो आपको रिटर्न निकालना है, तो रिटर्न निकालने का फॉर्मूला आपको पता ही है। इंडिविजुअल केसेस में रिटर्न निकालने के लिए D one plus P one minus P zero divide by P zero. तो पहले मुझे चारों इकोनॉमिक कंडीशन में आपको रिटर्न निकल जाएगा। रिटर्न को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे, एक्सपेक्टेड रिटर्न मिल जाएगा, और फिर उसको हम R minus R bar square into P करेंगे तो उसका वेरिएंस आ जाएगा और उसका स्क्वायर रूट करेंगे स्टैंडर्ड डिविएशन। तो ये बेसिकली आपको ये चार कॉलम लगेंगे। आप या तो शॉर्टकट में भी कर सकते हो या डिटेल में फॉर्मेट बना के भी कर सकते हो, ठीक है। क्या करें, डिटेल में कर दें, शॉर्टकट में?
तो मुझे वापस पूरा करना पड़ेगा, कर लो इसी में। अभी मैंने क्या है कार्यक्रम कर दिया, अगली बैच में करेंगे। एक कॉलम आप इसमें और जोड़ देना तो आपको दो फॉर्मेट नहीं बनाने पड़ेंगे। R minus R bar square into P, तो आपका स्टैंडर्ड डिविएशन भी यहीं आ जाएगा दस कॉलम में। ऊपर हेडिंग चेंज कर देना, calculation of expected return and standard deviation कर दो, calculation of expected return and standard deviation. ठीक है, एक दो कॉलम एक्स्ट्रा बढ़ गए, डोंट वरी, पाँच छः कॉलम तो वैसे भी आपका आने वाला ही है। स्टैंडर्ड डिविएशन को शॉर्ट में आप एस डी लिख सकते हैं क्लास में, एग्जाम में मत लिखना। पहला कॉलम जो है इकोनॉमिक कंडीशन है, एक एक लाइन छोड़कर लिखना इकोनॉमिक कंडीशन। कॉलम नंबर लिखना चाहते हैं क्या? ये जो लाइन यहाँ पर है ये कॉलम नंबर है। कॉलम नंबर अगर आपको खुद समझ में आ गया तो अच्छी बात है, और अगर नहीं समझ में आया तो आप लिख लेना। टोटल दस कॉलम है, स्केल यूज़ करना, स्केल से ड्रॉ करेंगे। पहले आप लिखना इकोनॉमिक कंडीशन, प्रोबेबिलिटी, फिर लिखना expected price at the end, उसको हम बोलते हैं पी वन। फिर लिखना expected price at the beginning, उसको हम बोलेंगे पी ज़ीरो। फिर लिखना capital gain, capital gain P one minus P zero. Capital gain के बाद लिखना डिविडेंड, डिविडेंड के बाद लिखना रिटर्न, रिटर्न के बाद परसेंटेज, रिटर्न परसेंटेज, फिर लिखना एक्सपेक्टेड रिटर्न। और एग्जाम में टाइम कम हो तो डायरेक्टली रिटर्न परसेंटेज लिख देना, ये बीच के इतने कॉलम्स कम कर देना,
डायरेक्ट फॉर्मूला है
डायरेक्ट फॉर्मूला। ठीक है, कुछ आगे के क्वेश्चन में वैसे करूँगा।
सॉल्व कर लेंगे।
कई बार स्टूडेंट को पहली बार जब मैं समझाता हूँ तो थोड़ा डिटेल में लिखता हूँ, बाद में धीरे धीरे कॉलम्स कम करेंगे। ठीक है, यहाँ तक लिख लिया आपने।
Yes sir.
अभी आप क्या करो, high growth, expansion, stable, decline, probability लिख दी कि जो भी प्राइस दिए हुए हैं सब P1 ही है। आज इतना है, एक साल के बाद कितना होगा वो डिपेंड करता है इकोनॉमिक कंडीशन पे, करेक्ट। और प्राइस एट द बिगिनिंग हर बार क्या लिखेंगे, हर बार 261.25, 261.25।
Two sixty one point two five.
अब देखना इन दोनों का जो डिफरेंस है P1 minus P0, ये आपका कैपिटल गेन या कैपिटल लॉस आएगा। 44.25,
Twenty seven point five.
27.24.25, 0, नेगेटिव 17.75, यानी आपको डिपेंडिंग अपॉन इकोनॉमिक कंडीशन इतना कैपिटल गेन होगा, डिपेंडिंग अपॉन इकोनॉमिक कंडीशन इतना आपको डिविडेंड मिलेगा। 4, 3.25, 2.5 and 2, is it right? Return, अब रिटर्न दोनों का ऐड कर दो, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो आपको रिटर्न इन रुपीस मिलेगा। इन दोनों को ऐड करेंगे रिटर्न इन रुपीस मिलेगा 48.25, 27.5, करेक्ट, 2.5
Fifteen point seven minus fifteen point
माइनस में आ रहा है, माइनस फिफ्टीन पॉइंट सेवेंटी फाइव हो गया।
seven.
अब आपको रिटर्न परसेंटेज कैसे निकालना जरा समझेंगे। ये आपका रिटर्न, टोटल रिटर्न आ गया और ये आपका बिगिनिंग प्राइस है। Column number 7 divide by column number 4 into 100। 7 number column जो मैंने सर्कल किया है उनको यूज कीजिए, डिवाइड कीजिए, इंटू 100 कीजिए। हाई ग्रोथ में रिटर्न परसेंटेज क्या आ रहा है?
Eighteen point four.
18.47, वेरी गुड। एक्सपांशन में रिटर्न परसेंटेज आ रहा है 10.53, स्टेबल में कितना आ रहा है?
Ten point five. Ten point point nine six minus six point zero
0.96 और माइनस six पॉइंट ज़ीरो थ्री, माइनस सिक्स पॉइंट ज़ीरो थ्री। अब आपको क्या करना है, रिटर्न परसेंटेज आ गया, प्रोबेबिलिटी आ गई।
eight
प्लीज़ प्रोबेबिलिटी और रिटर्न परसेंटेज को आप मल्टीप्लाई करेंगे equal to memory plus
four point six one
4.62 लिख देना percentage. Second one 0.25 into 10.53, 2.63 equal to memory plus किया, 0.25 into 9.96, 0.24,
two point six yes point
once again 0.25 into minus six point zero three, minus one point five one. अब इसका टोटल करेंगे मेमोरी रिकॉल
Five point
तो आपका आर बार जो है वो 5.98% के करीब आ रहा है, है सही है, राइट।
yes yes
पहले एक बार यहाँ तक चेक कर लो, सही है। अभी लास्ट कॉलम कैसे निकालना है, ये आपका रिटर्न परसेंटेज कॉलम है आर आर, और ये जो 5.98 है वो है आर बार। तो इसका डिफरेंस लेंगे, स्क्वायर करेंगे और प्रोबेबिलिटी 0.25 से मल्टीप्लाई करेंगे।
one
तो मेरे साथ साथ ट्राई करेंगे। 18.47, 18.47 माइनस 5.98, 18.47 माइनस 5.98 स्क्वायर इंटू 0.25,
thirty nine
करीब 39 आ रहा है, 39। फिर से एक बार 10.53 माइनस 5.98 स्क्वायर इंटू 0.25 करना कैलकुलेटर पे,
five point one seven
5.17 मेमोरी प्लस। फिर से एक बार 0.96 माइनस 5.98 स्क्वायर इंटू 0.25,
Six point
6.3 मेमोरी प्लस। एक बार फिर माइनस 6.03 माइनस 5.9, अब दोनों माइनस है तो दोनों को पहले ऐड कर दो,
five point
फिर इंटू 0.25, पहले इन दोनों को ऐड कर दो, फिर स्क्वायर करके 0.25, 36.06।
six point zero
लास्ट कॉलम में आ गया है चारों नंबर।
hmm.
sixty point four zero
अब मेमोरी रिकॉल करेंगे तो अराउंड 86.54 आ रहा है, ये वेरायंस है,
Yes.
six point five
तो वेरायंस इज इक्वल टू 86.54% स्क्वायर, ठीक है। और स्टैंडर्ड डेविएशन होगा अंडर रूट 86.54, बोलो जी
Yes. Nine point three zero.
three zero
9.30%, ये परसेंट होगा और वेरायंस की यूनिट होगी परसेंट स्क्वायर, राइट।
Yes.
सभी लोग लिख ले रहे हैं।
yes
ऐसा एक मिलता जुलता क्वेश्चन नंबर 5 आप नीचे देखेंगे,
Hmm.
मिलता जुलता वो भी एग्जाम में आ चुका है।
four
अरे इसको तो मैंने शॉर्टकट में किया था, फालतू मैंने आपको इतना बड़ा करवा दिया, मेरी गलती, अननेसेसरी, कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर 5 को शॉर्टकट में कर लेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 को आप लिखना पहले, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये क्वेश्चन जो है पहले ओरिजिनली नवंबर 2005 एग्जाम में आया, एट मार्क्स। फिर मई ट्वेंटी थ्री आर टी पी में आया, वो भी लिखा हुआ है। और उसके बाद अभी उन्होंने आपकी करंट स्टडी मटेरियल में भी इसको एज इट इज उठा के डाल दिया है। ब्रैकेट में स्टडी मटेरियल भी लिख दो, स्टडी मटेरियल में अब इसको उन्होंने डाल दिया है। एग्जाम, आरटीपी, स्टडी मटेरियल तीनों जगह से ये क्वेश्चन लिए गए हैं। Following information is available in respect of dividend, market price and market condition after one year. तो इस बार पिछले क्वेश्चन की जगह इस बार सिर्फ तीन मार्केट कंडीशन दी हुई है, उनकी प्रोबेबिलिटी, मार्केट प्राइस, डिविडेंड यहाँ तक सेम है, सिर्फ दो डिफरेंस है यहाँ पे। उन्होंने लिखा है existing market price is one zero six, but bracket में भी कुछ है, face value rupees one, face value कोई काम का नहीं है अभी। विच इज, ये नया पॉइंट है, which is come ten percent bonus debenture of rupees six each per share. इसका मतलब है अगर आप आज एक शेयर परचेस करते हैं तो आपको एक शेयर मिलेगा और एक साथ में डिबेंचर भी मिलेगा। शेयर के साथ एक डिबेंचर भी मिलेगा। डिबेंचर की फेस वैल्यू कितनी है? छः रुपया, और डिबेंचर का कूपन रेट कितना है? टेन परसेंट। यानी आपको एक सौ छः में दो चीज़ें मिल रही हैं, एक सौ छः खर्च करके आपको शेयर मिल रहा है और एक डिबेंचर भी मिल रहा है। तो एक सौ छः रुपया सिर्फ शेयर की वैल्यू नहीं है,
Share
शेयर प्लस डिबेंचर की वैल्यू है। अब देखते हैं डिबेंचर हम कितने में बेच सकते हैं। Messrs X finance limited had offered the buyback of debenture at face value. तो कंपनी बोल रही है डिबेंचर जो है आप चाहिए तो हमें आज बायबैक में दे दो, बदले में हम आपको छः रुपये देंगे। तो आप मुझे बताएंगे सिर्फ शेयर की वैल्यू कितनी हुई? डिबेंचर आप छः रुपये में इनकैश कर सकते हैं, तो इसका मतलब आप सिर्फ शेयर के लिए हंड्रेड रुपीज़ दे रहे हैं। तो इस क्वेश्चन में हमारा P zero will be hundred, ठीक है। तो आपकी नोटबुक में लिखना P zero equal to hundred and six minus six equal to rupees hundred. यहाँ पर गलती क्या होती है आपको पता ही है, स्टूडेंट वन जीरो सिक्स लेके सॉल्व करेगा, लेकिन हमें ये जो प्राइस दी हुई है ये सिर्फ शेयर की प्राइस है और ये जो एक सौ छः है शेयर इंक्लूडिंग डिबेंचर है, तो हमें शेयर को शेयर के साथ कंपेयर करनी है।
including
तो पहला चीज़ समझ में आ गया, पी जीरो हंड्रेड लेना है। दूसरा, Find out the expected return, जैसे अभी पिछले क्वेश्चन में किया था, एंड वेरिएबिलिटी ऑफ रिटर्न यानी स्टैंडर्ड डेविएशन। पिछले क्वेश्चन में स्टैंडर्ड डेविएशन वर्ड यूज किया गया है, यहाँ पर variability of return term use किया गया है, उसका मतलब वही है standard deviation of the equity share. और एक क्वेश्चन और है, शायद आपकी बुक में नहीं लिखा तो लिख लो, should the investor opt for buyback, शायद नहीं लिखा है ना, लिखिए, ये भी क्वेश्चन उन्होंने पूछा है।
नहीं।
Should the investor opt for buyback, क्या आपको ये डिबेंचर बायबैक में दे देना चाहिए या अपने पास होल्ड करना चाहिए? तो यहाँ पे थोड़ी बहुत आपकी इंटेलिजेंस टेस्टिंग होगी, इसमें कुछ कैलकुलेशन नहीं करना, सिर्फ आपको सोचना है अगर आप इन्वेस्टर होते हैं तो क्या ये डिबेंचर आप बायबैक के लिए ऑफर करते हैं या नहीं करते हैं, अगर करते तो क्यों करते हैं, नहीं करते तो क्यों नहीं करते हैं।
For each six.
हाँ, छः रुपये में आप बायबैक कर सकते थे, आपको छः रुपये मिल जाते हैं, क्या बायबैक के लिए ऑफर करेंगे? सोचते रहो, मैं बाद में पूछूंगा। पहला आंसर लिखना, जिसको इस बार मैंने एकदम शॉर्टकट में किया है, तो जिन बच्चों को शॉर्टकट में करना है उनके लिए ये फॉर्मेट, तीन कॉलम में खेल खत्म, ठीक है। और जिनको लॉन्ग कट में करना उसको तो मैंने दस कॉलम करवाई दिए हैं। Calculation of expected return and risk लिखिए, probability, probability expected return, expected return लिखना है D one plus P one minus P zero upon P zero, हो गया एक्सपेक्टेड रिटर्न। और उसके बाद लास्ट कॉलम है P into R minus R bar square. Probability column में पॉइंट टू फाइव है, सेकेंड वाला पॉइंट फाइव है ना, जरा एक बार आंसर चेक करना, कुछ लगता है मैंने गड़बड़ तो नहीं की है। पॉइंट टू फाइव और रिटर्न निकाला है, जरा रिटर्न चेक करना कितना आएगा। डी वन है नौ रुपया, नाइन प्लस पी वन लेंगे एक सौ पंद्रह, हाँ one one five minus hundred divide by hundred, कुछ ज़्यादा ही आ रहा है, कितना आ रहा है
Answer twenty.
four
Twenty four.
24% आ रहा है।
वो डायरेक्ट
एक्चुअली एक कॉलम और ऐड होगा यहाँ पे, एक कॉलम और ऐड होगा, जस्ट अ सेकेंड। हाँ,
फिर उधर उसको इंटू प्रोबेबिलिटी कर
इनटू प्रोबेबिलिटी कर दूँ क्या? शायद वही किया हुआ था मेरा।
वही किया हुआ
हम्म, हम्म, हम्म। इसीलिए मैं सोचा कि छः महीने क्यों लिखा है। हाँ, इनटू प्रोबेबिलिटी कर दो तो आपका क्या है, और एक कॉलम कम हो जाएगा। इनटू प्रोबेबिलिटी कर दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला जरा ट्राई करना। Five plus hundred and seven minus hundred divide by hundred into point five, ये भी सिक्स परसेंट आ रहा है।
two point five six percent six percent zero
Three plus ninety seven minus hundred divide by hundred, तो, तो ज़ीरो ही हो जाएगा। तो हमने साथ साथ प्रोबेबिलिटी को भी मल्टीप्लाई किया है, तो ये आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना आ रहा है, twelve परसेंट आ रहा है।
twelve percent
लेकिन फिर भी आपको इंडिविजुअली एक्सपेक्टेड रिटर्न तो लगेगा ही, इंडिविजुअल एक्सपेक्टेड रिटर्न आपको लगेगा ही, क्योंकि आप डिफरेंस कैसे निकालोगे। तो ज़रा मुझे बताना एक्चुअली आप क्या करो, कई बार ना शॉर्टकट इसीलिए मैं यूज़ नहीं करता हूँ, उसमें उल्टा काम बढ़ गया मेरा। तो आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न यहाँ पे 24 था, 12 था, 0 था, लिख लो।
twenty four twelve twenty four twelve twelve zero
और ये आपका फाइनल एक्सपेक्टेड रिटर्न आ गया आर बार,
return twenty four twelve zero return है और एक्सपेक्टेड रिटर्न आ गया
हाँ 12 है, वही 24 आ सकता है, 12 आ सकता है, 0 आ सकता है, और उसको मैंने प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया तो 12% आ गया। अब आपको क्या करना है, 24 minus 12 square into point two five, twenty four
minus thirty six
thirty six, फिर से एक बार 12 minus 12 square into point five, zero आएगा। 0 minus 12 square into point two five, thirty six, zero minus twelve square into point twenty five, तो टोटल कितना आया?
Seventy two.
seventy two
हाँ जी, ये आंसर नहीं है, ये वेरिएंस है, ये सिग्मा स्क्वायर है और ये 72% स्क्वायर है।
eight point one eight point four nine
तो इसके नीचे एक नोट लिखना, standard deviation, standard deviation equal to under root summation P into R minus R bar square, under root summation P into R minus R bar square 72 under root, answer 8.49।
Eight point four nine.
अभी आंसर कंप्लीट नहीं हुआ है।
आंसर नॉर्मल कैलकुलेशन वाला पार्ट हो गया है, कैलकुलेशन मशीन्स भी कर सकती है आजकल, ठीक है। आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में क्वेश्चन डाल दोगे तो आपको आंसर ही बना के दे देगा। इंसान की जरूरत कहाँ है?
Decision
डिसीजन मेकिंग में। Should you offer this, uh, debenture for buyback? Debenture पे कूपन रेट क्या है?
ten
Ten percent.
10%। अगर आप डिबेंचर होल्ड करेंगे तो आपको 10% रिटर्न आएगा। तो कब आप बायबैक के लिए पैसा वापस करोगे? यानी आपको पैसे मिलेंगे तो आप उसको इन्वेस्ट करोगे, इन्वेस्ट करोगे अगर 10 से ज़्यादा मिल सकता है तो आप बायबैक के लिए आप जाओगे, और अगर 10 से कम मिल रहा है, मतलब मैंने कंपनी को डिबेंचर दे दिया, उसने मुझे 6 रुपये दे दिए, अगर मैं वही रिस्क में कहीं और इन्वेस्ट करता हूँ तो अगर मुझे 10 से ज़्यादा मिल रहा है तो मैं बायबैक के लिए जाऊँगा, और 10 से कम मिल रहा है तो I will not go for buyback. आपके स्टडी मॉड्यूल में एक गलत नोट है, उसने 10% को शेयर के 12% से कंपेयर किया है।
Expected.
एक्सपेक्टेड जो आपका रिटर्न आया ना 12%। अब मुझे बताओ डिबेंचर और शेयर को आप कंपेयर ही नहीं कर सकते हो डायरेक्टली। तो डिबेंचर में रिस्क कम है, उसमें आपको हर साल 10% कूपन मिलना ही है। शेयर में जो आपने ये 12% निकाला है ना, ये मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता, उसके साथ ये इतना प्रोबेबिलिटी ऑफ डेविएशन जुड़ा हुआ है, स्टैंडर्ड डेविएशन। डिबेंचर में वो डेविएशन है ही नहीं, 10 का 10 ही मिलेगा हर साल। इसलिए मैं थोड़ा इंस्टीट्यूट के आंसर को रिवाइज करूंगा, मेरा ये ओपिनियन है, बाकी आपको रटना है तो इंस्टीट्यूट का आंसर उनके स्टडी मटेरियल में दिया हुआ है, वहाँ से कॉपी कर लेना, ठीक है। तो लिखिए note on buyback. How can you compare the debenture with share? I don't know. If the opportunity available in the market with similar risk, with similar risk characteristic, with similar risk characteristic of debenture is more than 10%, then investor should opt for, should opt for buyback.
otherwise, sorry बस उतना लिख दो, should opt for buy back का मतलब साफ है कि उससे कम रहेगा तो बाय बैक पे नहीं जाना है, ठीक है। फिर एक यहाँ पे लिखना ब्रैकेट में ट्यूटोरियल नोट। यहाँ पर इंस्टीट्यूट का आंसर मैंने कॉपी नहीं किया है क्योंकि मुझे लगता है उन्होंने शेयर को डिबेंचर के साथ कंपेयर करके गलती की है। That is my view. Tutorial note, do not compare, do not compare expected return on share, expected return on share that is 12% with coupon rate of debenture that is 10%, because the two instruments, because the two instruments have different risk characteristics, because the two instruments have different risk characteristics. समझ में आ गया? तो ऐसे क्वेश्चन का कोई एक फिक्स जवाब नहीं होता एक्चुअली, ये आपके कई बार रिस्क परसेप्शन वगैरह पे डिपेंड करता है, but that is how I would have reacted. अगर मेरे पास से ऑप्शन आए तो मैं सोचूँगा कि मैं इसको क्या ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट में पैसा लगा सकता हूँ, बट 10% से कंपेयर करने के लिए जो ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट उसका रिस्क भी सेम होना चाहिए। You can't compare in the investment market two options with different risk. तुम बोलोगे क्रिप्टो करेंसी में 120% रिटर्न मिलता है, ये कोई बात है? 120% ऊपर जाता है तो अगले दिन जीरो पे भी आ सकता है, जेल भी जा सकते हो अगर कुछ फ्रॉड निकल गया तो। Is it right? तो today will stop here, will continue tomorrow. Thank you very much.